Hello student, this is Anita Sharma, your history mentor. Welcome to Adda247 class 11 12th and welcome to Adda247 Humanities channel, right? तो बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस ह्यूमैनिटीज चैनल पे आपका। तो स्टूडेंट, आज हम इस सेशन में करने वाले हैं writing and the city life, जो हमारे हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर है, राइट? तो फर्स्ट चैप्टर हमारा सीबीएसई की तरफ से डिलीट कर दिया गया है, जो बिगनिंग एरा था, राइट? तो वो डिलीट कर दिया है। तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे अपना ये chapter, that is writing and the city life, right? तो तैयार हैं? तो बहुत इंटरेस्टिंग सा सेशन होने वाला है। क्यों? क्योंकि हमें ये जानना है कि ये जो राइटिंग थी ये कहाँ से स्टार्ट हुई, मतलब ये लिखना पढ़ना लोगों ने कहाँ से स्टार्ट किया, कब स्टार्ट किया, कैसे स्टार्ट किया। तो सारी चीजें हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं और बहुत इंटरेस्टिंग सेंटर चैप्टर होने वाला है। तो जितना आ, मतलब ये देखने में लगता है कि जितना डिफिकल्ट लगता है उतना ये डिफिकल्ट है नहीं, तो हम बहुत इंटरेस्टिंग वे में इसको पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, राइट? स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक मोटिवेशन कोट है, I will success in the life, not immediate but definitely, कि हम सक्सेस तो होंगे, बहुत जल्दी नहीं लेकिन एक दिन जरूर होंगे, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। तो ये है हमारा city and writing and city life. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेसोपोटामिया के बारे में जान लेते हैं। देखिए बच्चे, हमारे वर्ल्ड की ओल्ड जो फोर ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है उसमें से मेसोपोटामिया एक है। तो वो फोर ओल्डेस्ट मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन का एक ओवरव्यू हम देखेंगे। तो पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि फोर ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन कौन कौन सी है। सो फर्स्ट होगा हमारा मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन, इजिप्ट सिविलाइजेशन और आपका चाइनीज सिविलाइजेशन और मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन। तो आज हम इन्हीं चारों के बीच में से एक ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन। तो बच्चे, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन से ही हमारी ये राइटिंग सिटी जो है, मतलब राइटिंग वाला पार्ट जो है, सिस्टम जो है वो स्टार्ट होता है। और इसी तरीके से हम पढ़ेंगे इसमें सिटीज लाइफ कैसे स्टार्ट होती हैं, सिटीज कैसे इमर्ज होती हैं, वो सारी चीजें पढ़ेंगे। तो चलिए जान लेते हैं कि मेसोपोटामिया है क्या चीज, राइट? सो देखो बच्चे, Mesopotamia is derived from, Mesopotamia कहां से स्टार्ट हुआ है? Mesopotamia is derived from derived from the two Greek word. तो मेसोपोटामिया का सबसे पहले हमें मीनिंग पता होना चाहिए कि मेसोपोटामिया का मीनिंग क्या होता है। तो ये दो ग्रीक वर्ड से स्टार्ट हुआ है, तो इसको मेसो प्लस पोटामस, राइट? तो इसको हम ब्रेक कर देंगे। तो ये दो ग्रीक वर्ड हैं, two Greek word. Mesos meaning, mesos का मीनिंग होता है मिडल। अगर कभी भूल भी जाओ ना तो आप एक चीज याद रख लें इसको, जैसे ये मेसोस जो है वो एम से स्टार्ट हो रहा है और इसी से ही मिडल स्टार्ट हो रहा है, तो मेसोस का मतलब होता है middle, right? And the Potamus meaning that is river. Mesopotamia means land between the, और पोटामस का मतलब होता है रिवर। तो दो रिवर के बीच का पार्ट क्या कहलाता है? मेसोपोटामिया। कितना अच्छा सा नाम रखा है ना। तो यहां पर हम डिस्कस करेंगे इसी मेसोपोटामिया के बारे में।
चलिए, तो ये दो रिवर कौन कौन सी थी? ये दो रिवर थी यूफ्रेट्स और तिग्रीस। तो हम यहाँ पर देखेंगे यूफ्रेट्स और तिग्रीस कहाँ कहाँ पर है। देखो ये वाला जो एरिया है ये बीच का एरिया है और इसको कहा जाता है मेसोपोटामिया, ठीक है। अब ये दो रिवर के बीच की लैंड है, तो कौन सी दो रिवर? एक तो ये थी हमारी यूफ्रेटस और दूसरी कौन सी थी हमारी तिग्रीस। तो इनके बीच में ये जो बीच वाला एरिया इसी को कहा जाता है मेसोपोटामिया, ठीक है। सो I hope कि आप समझ गए होंगे। टुडे आज के टाइम में मैडम ये चीज तो समझ में आ गई, आज के टाइम में मेसोपोटामिया है, बिल्कुल है, लेकिन इसका नाम चेंज कर दिया है। तो आज के टाइम में it is a part of the Iraq, right. तो ये इराक का पार्ट है। In the beginning of the land that is called the Sumer and the Akkad language is Sumerian, Babylon was the. अब हम बात करते हैं इसकी कि स्टार्टिंग कहाँ से हुई, इस सिविलाइजेशन में लोग लोगों की सेटलमेंट्स कहाँ से स्टार्ट हुई, राइट। तो बीच का पार्ट तो हमने पढ़ लिया कि ये बीच का एरिया है, ठीक है, पार्ट है, तो इसको मेसोपोटामिया कहा जाता है। अब इसके ये देखना कि मान लीजिए, छोटा सा एग्जांपल दे रही हूँ कि ये पूरा का पूरा मेसोपोटामिया है, राइट। तो इसके सदर्न पार्ट में ये जो फोर डायरेक्शंस होती हैं, इसके सदर्न पार्ट की बात मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो सदर्न पार्ट में एक सुमेर नाम की एक प्रजाति आती है, ठीक है, वहां के लोग आते हैं, यहाँ पर सेटलमेंट स्टार्ट कर देते हैं अपनी, ठीक है। तो साउथ में सेटलमेंट स्टार्ट कर देते हैं और सुमेरियन लोग साउथ में अपना रहना, खाना पीना ये स्टार्ट कर देते हैं, रहना बसना स्टार्ट कर देते हैं। और इन्होंने ही क्या किया, सबसे पहले सुमेरियन लोग यहाँ पर आकर रहे तो इन्होंने जो लैंग्वेज को बोलना स्टार्ट किया, लिखना स्टार्ट किया, तो वो मैं बाद में बताऊंगी। तो सुमेर लैंग्वेज को बोलना, पढ़ना, लिखना स्टार्ट किया। बाद में इसी सुमेरियन को रिप्लेस करते हैं कौन? अकेडियन। ये सुमेरियन था और इसी को रिप्लेस करते हैं अकेडियन। That means कि इनकी जगह पर आ जाती है सुमेरियन लैंग्वेज की जगह किसने ले ली थी? अकेडियन ने। ये कैसे ली, क्या था सुमेर और क्या था ये, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। Babylonia was the first southern region become the important after the after the 2000 BC। अब ये बेबीलोनिया क्या है बच्चे? बेबीलोनिया मेसोपोटामिया की फर्स्ट सिटी मानी जाती है। तो सिटी लाइफ जो है वो बेबीलोनिया से स्टार्ट होती है। सिटी क्या होती है, अर्बनाइजेशन क्या होता है? सिटी का मतलब होता है, देखो बच्चे, एक तो हो गया आपका रूरल एरिया, एक हो गया आपका अर्बन एरिया। अर्बन एरिया वो होता है जहां पर लोगों को फैसिलिटीज मिलनी स्टार्ट होती है, उनको वहां पर एम्प्लॉयमेंट मिलता है और बहुत तरह के ऑक्यूपेशंस होते हैं जो जो गांव में ना रह करके वो शहरों में आकर वो स्टार्ट कर देते हैं, राइट। तो rural area that we we can say that is a village type of, right. तो हम उसको गांव वाला टाइप, रूरल एरिया को गांव वाला टाइप बोल देते हैं, विलेजेस टाइप में बोल देते हैं, और अर्बन एरिया को हम शहर वाला पार्ट बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर Assyrian was the region where the Assyrians establish the kingdom in the north about the 1100 BCE। अब यहाँ पर अब ये क्या हो गया कि असेरियन, अब देखना यहाँ पर ये सुमेरियन आए थे, तो सुमेरियन सदर्न साउथ साइड में आए थे, तो सुमेर से आ, सुमेर से एस से सुमेर हो गया और एस से ही ये साउथ पार्ट में आए थे। तो इन्होंने धीरे धीरे यहाँ पर सेटलमेंट स्टार्ट कर दी, अपनी रहना स्टार्ट कर दिया।
जब ये लोग रहेंगे तो धीरे धीरे ऑक्यूपेशंस भी तो करेंगे। किस तरह के ऑक्यूपेशंस थे? एग्रीकल्चर था, हर्डर था, पेस्चरेशंस था, बहुत तरह के ये लोग अपने अपने मतलब काम को लेकर के यहाँ पर सेट हो गए, राइट। फिर उनके बाद आते हैं ये अकेडियन से आते हैं, यहाँ पर सुमेर के बाद में अकेडियंस आते हैं। तो इन्होंने सबसे पहले जो बोलना लिखना पढ़ना जो स्टार्ट हुआ तो वो तो पहले ही लोगों से होगा ना जो सबसे पहले आकर बसे होंगे यहाँ पर। तो इन सुमेर लोगों ने क्या किया, सुमेरियन लैंग्वेज को बोलना लिखना स्टार्ट किया, राइट। तो ये लैंग्वेज कैसी थी, क्या थी, वो सब हम चीजें डिस्कस करेंगे। उसके बाद अकेडियन आ गया, उसके बाद थोड़ा सा पार्ट यहाँ पर बेबीलोन का भी बताया गया, क्योंकि बेबीलोन मेसोपोटामिया का फर्स्ट, मेसोपोटामिया की फर्स्ट सिटी माना जाता है। तो यहाँ पर इसमें सारी की सारी कमर्शियल एक्टिविटीज होती थी, ट्रेडिंग एक्टिविटीज होती थी, राइट। हम इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अब चलते आगे की तरफ। तो मेसोपोटामिया एंड इट्स ज्योग्राफी, तो हम पढ़ लेते हैं। अभी थोड़ा सा मैंने ओवरव्यू दिया कि किस तरह से मेसोपोटामिया की ज्योग्राफिकल एरिया था। देख लेते हैं यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट, अब देखना यहाँ पर फोर डायरेक्शंस होती हैं, ठीक है। फोर डायरेक्शन होगी आपकी, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, राइट। अब इसकी भी कार्डिनल डायरेक्शंस होती हैं, कार्डिनल डायरेक्शन समझते हो ना, इसकी भी सब डायरेक्शंस होती हैं। कौन कौन सी? ये हो गया आपकी नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, ये हो गया आपकी साउथ ईस्ट, ये हो गया आपका नॉर्थ वेस्ट और ये हो गया आपका नॉर्थ साउथ, ठीक है। क्लियर बच्चे? चलिए अब क्या कह रहे हैं, अब क्या कह रहा है, ये जो आपका जो एरिया था कौन सा, north east lie the green undulating that is plain gradually rising to the tree cover mountainian. अब ये जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है, that means कि ये वाला पार्ट है, ये बिल्कुल पूरी तरीके से फॉरेस्ट्री एरिया था, ग्रीनरी बहुत ज्यादा थी, पेड़ पौधे बहुत ज्यादा थे यहाँ पे, राइट। तो ये पूरा का पूरा ग्रीनरी मतलब ग्रीन उनसे पेड़ों से घिरा हुआ था ये। तो gradually rising the tree covered mountainian ranges, और इसी में काफी सारे माउंटेन्स भी थे, with the clean stream and the and the wild flower with the enough rainfall grow था। अब जहां पर बारिश ज्यादा होगी, देखो एक तो रिवर के पास में ये बसा हुआ था, पूरा पूरा रिवर के पास में, दो रिवर के बीच में बसा हुआ था, तो जाहिर सी बात है जब पानी होगा वहां पर तो ग्रीनरी बहुत ज्यादा होगी, उसी से क्या होगा, रेनफॉल होगा, क्योंकि इवेपोरेट होगा तो उससे वाटर साइकिल अच्छा चलेगा। जब रेनफॉल ज्यादा होगा तो वहां पर ग्रीनरी ज्यादा होगी, फॉरेस्ट ज्यादा होंगे। तो इसी तरीके से इसको नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट को डिस्क्राइब किया गया है, right. Here the agriculture begin. अब बात आती है कि इसकी वन मार्कर में क्वेश्चन आएगा कि मेसोपोटामिया एग्रीकल्चर कब स्टार्ट हुई, राइट, कब स्टार्ट हुई? तो ये अराउंड बता माना जाता है कि 7000 से लेकर 6000 बीसीई में स्टार्ट हो गई थी ये। अब ये बीसी का मतलब क्या होता है, जब जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ उससे 7000 6000 साल पहले, इसी को तो कहा जाता है बिफोर, बिफोर क्राइस्ट एरा, मतलब जो जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ उससे पहले, उससे भी छह सात हजार साल पहले की बात हो रही है, ठीक है।
So in the north, north की बात हो रही है, दैट मीन्स कि यहाँ की बात हो रही है। So north there are, there is a stretch. अब ये जो नॉर्थ वाले पार्ट में है कि there is a stretch of the upland called the steppe. यहाँ पर क्या था बच्चे, यहाँ पर स्टेपी एरिया था। स्टेपी मतलब घास फूस वाला एरिया था। तो उसमें क्या बोलते हैं, steppes where the animal herding offer people a better livelihood than agriculture. अब ये लोग क्या करते थे, ये तो पूरा का पूरा आपका जो south east area, south east वाला एरिया हो गया, वहां पर तो पूरी पूरी ग्रीनरी है। लेकिन अब हम बात करते हैं कि इसकी नॉर्थ साइड की, तो वहां पर पूरा का पूरा ग्रेजिंग एरिया था। दैट मीन्स कि वो स्टेपी एरिया था जहां पर लोग एनिमल हर्डिंग करते थे, मतलब एनिमल्स को रियर करते थे, मतलब पशुओं को पालना, इस तरह से एक्टिविटी करते थे देन एग्रीकल्चर। तो इन ये जो एग्रीकल्चर वाला पार्ट जो है, यहाँ पर एग्रीकल्चर, यहाँ पर एग्रीकल्चर से जो लोग अपना जीवन निर्वाह करते थे, जो अपनी उनकी लाइवलीहुड थी, उनसे कहीं ज्यादा ये अपने आप को बेटर मानते थे कि हमारी जो पैस्चरेशन वाला सिस्टम है, पशुपालन वाला सिस्टम है, वो एग्रीकल्चर के मुकाबले में कहीं ज्यादा अच्छा है, ऐसा वो लोग मानते थे। ठीक है। So sheeps and the goat produce the meat and the wool in the abundance. अब इनके पास जो आ, जो भी एनिमल्स होंगे, एनिमल्स हस्बेंड्री करेंगे तो उसमें क्या होगा, स्पेशली इसमें बोला गया है शीप और गॉट। गॉट से क्या होता था, मीट वगैरह वो लोग वो करते थे, सप्लाई करते थे। और शीप से क्या होता था, वुलन गारमेंट्स होते थे, मतलब वो ऊन उनको वहां से मिलती थी। तो इस तरह से इनकी ट्रेडिंग चलती थी, राइट। और ये जो ये जो एग्रीकल्चर पर बेस थे, ये अपना पार्ट अपना एग्रीकल्चर के बेस पर करते थे और ये करते थे एनिमल हस्बेंड्री के थ्रू। अब फॉर एग्जाम्पल कि किसी को पहले तो ये बार्टर सिस्टम चलता था, किसी को मान लीजिए एक किलो कुछ भी चीज लेनी है या उनको एनिमल से एनिमल से मान लीजिए एग लेने हैं, तो वो एग के बदले में क्या देते थे, ग्रेन देते थे। और वो लोग क्या करते थे, वो इनसे जो हस्बेंड्री होती थी, एनिमल हस्बेंड्री होती थी, उससे जैसे घी ले लिया, दूध ले लिया, इस तरीके से जो एनिमल प्रोडक्ट होते थे वो एनिमल्स हस्बेंड्री करते थे, उनसे लेते थे और बदले में ये उनको ग्रीन देते थे। तो इस तरह से इनका बार्टर सिस्टम चलता था, ट्रेडिंग चलता था, लेन देन चलता रहता था। ठीक है, अब चलते हैं हम आगे की तरफ। तो आगे की कहानी क्या कहती है, the significance of the urbanisation. अब हमें इस अर्बनाइजेशन के, इस शहरीकरण के सिग्निफिकेंस कहाँ से मिले, मतलब ये जो शहरों का, ये जो शहरीकरण था ये कब और कहाँ से स्टार्ट हुआ था। तो अभी हमने सिर्फ दो ही डायरेक्शंस की वो पढ़ी है, डिस्क्रिप्शन पढ़ी है। So urban centre involve the various economic activities such as the food production, trade, manufacturing and service. हमें भी पता है कि शहरों में किस तरह की एक्टिविटीज होती है बच्चे। शहरों में लेन देन काफी होता है, ट्रेड काफी होता है। तो लोग भी, जो भी लोग व्यापार करते हैं, ट्रेड करते हैं, उनका उनका आना जाना, लेना देना, जो भी उनका मटेरियल होता है उसको सेल परचेज करना, तो सारी एक्टिविटी ये कंपैरेटिवली रूरल एरिया के सिटीज में ज्यादा होती है, right. So urban centre involve the various activities. कौन कौन सी एक्टिविटीज होती थी, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, जिसमें पैसों का लेन देन होता था, ठीक है, बार्टर सिस्टम चलता था। Such as the food production, food के बदले में ग्रेन लेना, उनके बदले में एनिमल प्रोडक्ट लेना, तो इस तरह की एक्टिविटी चलती थी। साथ में क्या होता था, मैन्युफैक्चरिंग्स भी होती थी, जैसे वुलन से वुलन गारमेंट्स बनाए जाते थे, तो इस तरह से मैन्युफैक्चरिंग भी होती थी। तो city people were not self sufficient, city के लोग जो होते थे ना वो सेल्फ सफिशियंट नहीं थे। अब देखो गांव के लोग तो एग्रीकल्चर करते थे तो उनको तो रॉ मटेरियल मिल जाता था, कॉटन हो गया, वो कॉटन को ग्रो करते थे तो इस वजह से वो कॉटन के आ, कपड़े बनाते थे। अब ये लोग जो शहरों में रहते थे इनको तो डिपेंड होना पड़ता था ना रूरल एरिया के ऊपर, रॉ मटेरियल के ऊपर। रॉ मटेरियल कहाँ मिलेगा उनको? प्राइमरी सेक्टर से मिलेगा, एग्रीकल्चर से मिलेगा। तो एग्रीकल्चर से ही उनको रॉ मटेरियल मिलता था। तो इसीलिए कहा गया है कि यहाँ पर सिटी पीपल जो थे वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं थे, उनको अपना काम करने के लिए दूसरों पर डिपेंड होना पड़ता था। तो दूसरों पर डिपेंड होना पड़ता था, तो इस वजह से वो लोग दूर दूर जाया करते थे अपने ट्रेडिंग पर्पज से। अब उनको कोई भी चीज बनानी होती थी, स्कल्पचर बनाना होता था, पत्थर की मूर्तियां बनानी होती थी, कुछ भी बनाना होता था, तो इस सिचुएशन में उनको बाहर से रॉ मटेरियल लाना होता था, राइट। तो the carver of the stone seals the carve. अब कार्वेटर कौन होते हैं, कार्वर्स कौन होते हैं बच्चे? जो जो उसको उसका काम करते हैं, पत्थर को केरने का काम करते हैं, जो डिजाइन करते हैं ना, जो पत्थर की मूर्तियां बनाकर और उसमें छोटे छोटे जो भी पार्ट्स होते हैं उसके, जैसे आईज बनानी है, आईब्रोज बनानी है, नोज बनानी है, तो उसमें जो ऑक्यूपमेंट यूज किया जाता है, राइट, तो वो भी उनको भी बाहर से लाना पड़ता था। इज दैट क्लियर बच्चे? Is that clear? हाँ जी। तो फिर the seals required the bronze tool, तो इनके लिए जो टूल्स रिक्वायर्ड होते थे वो ब्रॉन्ज के बने होते थे, कलर्ड स्टोन भी चाहिए होते थे, जिसकी वजह से जिससे वो अपने उस मूर्ति में उसको लगा लगे लगा सके। जैसे लापिस लाजुली हो गया, लापिस लाजुली क्या होता है, एक ब्लू कलर का स्टोन होता है कि किसी को भी, किसी भी जो मूर्ति बनाने वाले को, जो स्कल्पचर्स होते हैं, कार्वर्स होते हैं, उनको किसी मूर्ति में आईज शो करनी है तो उसके लिए उनको ब्लू स्टोन चाहिए होते हैं, लापिस लाउजी चाहिए होता है, तो उनके लिए भी उनको बाहर जाना पड़ता था खरीदने के लिए। तो इस तरह से सिटीज़ में एक्टिविटीज़ होती थी, right. So they bronze tool the maker needs the metals, तो उनको मेटल्स चाहिए होते थे, चारकोल्स चाहिए होते, so that they depend the product products of the service and the other people. इसीलिए अपने उस ऑक्यूपेशन, उस काम के लिए उनको दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ता था। अब बारी आती है movement of the good into the cities. अब ठीक है, सामान बन गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गई, अब उनको सेल करने के लिए कोई प्लेस भी तो चाहिए, कोई मार्केट चाहिए ना, जिसकी जहां पर वो अपने प्रोडक्ट को सेल कर सके, परचेज कर सके, कुछ और चीजें भी खरीद सके, ठीक है। तो ये जो मूवमेंट थी बच्चे सिटीज इनटू द सिटीज, तो किस तरह से मूवमेंट होती थी गुड्स की, वो हम देख लेते हैं। देखिए, food resources were abundant in the Mesopotamia but lack the stone of lack the stone, wood and metal. देखो फूड प्रोडक्शन बहुत मिलता था क्योंकि वहां पर ग्रीनरी थी।
एनिमल हस्बेंड्री होती थी, एग्रीकल्चर होता था, तो फूड प्रोडक्शन तो बहुत मिल जाते थे, लेकिन कमी किस चीज की थी? कमी थी मेटल्स की, कमी थी टूल्स की, कमी थी प्रेशियस, अ, क्या बोलते हैं, स्टोन्स की। उनके लिए उनको बाहर जाना पड़ता था, क्योंकि बाहर से जब वो लाएँगे तभी तो अपना काम आगे करेंगे ना, तो उनके लिए बाहर जाना पड़ता था उनको। So they imported, so they imported the wood, copper. तो इसलिए उसको इंपोर्ट किसको कहा जाता है, इसीलिए वो बाहर से इंपोर्ट करवाते थे। जैसे अपनी कंट्री से कोई चीज जाती है बाहर तो उसको एक्सपोर्ट बोलते हैं, बाहर से कोई चीज आती है हमारी कंट्री में उसको इंपोर्ट बोलते हैं। ऐसे मेसोपोटामिया में जिस चीज की कमी होती थी उसको इंपोर्ट करवाया जाता था। क्या-क्या चीजें इंपोर्ट करवाई जाती थी? Wood, copper, tin, silver, gold, shells, stone from the Turkey and Iran. कहाँ से इंपोर्ट करवाई जाती थी? टर्की और ईरान से। क्लियर है? चलिए, सो दे एक्सपोर्टेड देयर। अब वो एक्सपोर्ट क्या करते थे? ये तो इंपोर्ट था, एक्सपोर्ट क्या करते थे? So they exported their textile and the food resources. तो वो टेक्सटाइल्स, टेक्सटाइल्स क्या होते हैं? जैसे, अ, अ, कोई भी क्या बोलेंगे उसको, टेक्सटाइल होते हैं जो भी कपड़े बना, बनाने होते हैं, मतलब कपड़े, कपड़ों का व्यापार जो होता था वो कपड़े एक्सपोर्ट करते थे, राइट, कॉटन जो क्लोथ्स होते थे वो। तो they export their textiles and the food resources. तो ये उनके पास फूड बहुत ज़्यादा होता था, एनिमल हस्बेंड्री की वजह से वहाँ से उनको वूल मिलती थी, वुलन गारमेंट्स को वो लोग एक्सपोर्ट करते थे, ऊन को एक्सपोर्ट करते थे, right. So transported is almost for the urban development. अब बिना ट्रांसपोर्ट के एक जगह से दूसरी जगह पर चीज़ को कैसे पहुंचाया जाएगा, तो उसके लिए तो ट्रांसपोर्टेशन चाहिएगी, राइट। तो ट्रांसपोर्टेशन कैसे होती थी? अब ऐसे नहीं कि आज के टाइम में उनके पास ट्रेन थी, मतलब जो मालगाड़ी होती है इस तरह की कोई, आ, कोई आ, उनके पास, ट्रांसपोर्टेशन होगी या एरोप्लेन होगी, फ्लाइट्स होगी, जिसके जरिए वो एक जगह से दूसरी जगह बहुत ही जल्दी से अपना सामान पहुंचा सकते हैं, या बसेज होगी, ट्रक्स होंगे, टेम्पोज होंगे, इस तरह के कोई फैसिलिटीज नहीं, नहीं थी। तो वो क्या करते थे, बुलक कार्ट्स के थ्रू, बुलक कार्ट से या पैदल ही क्या करते थे, एक्सपो वो करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पर सामान पहुंचाते थे। तो बहुत दूर होता था तो बैलगाड़ी के थ्रू पहुंचाते थे। शिप्स, शिप से क्या करते थे, अब रिवर होती तो वाटर ट्रांसपोर्टेशन को अवेल करेंगे, right. So transport is also important for the urban development. The canals and the natural channels were route for the goods and good for the transported. तो अब इन्होंने क्या किया कि रिवर में चैनल्स बना दिए, कैनल्स बनवा दिए। कैनल्स क्या होते हैं बच्चे, नहरें होती हैं, और उन्हीं से ही बोट के जरिए, शिप्स के जरिए सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर सप्लाई करते थे। Now the Euphrates, Euphrates became the world route. अब यूफ्रेट्स जो रिवर थी वो एक रूट का एक माध्यम बन गई थी, उसी से ही ट्रांसपोर्टेशन होती थी, water transportation, Euphrates, not, not Tigris, right. तो तिगरी में कम होता था, यूफ्रेट्स में ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन का ये जो सिलसिला था वो चलता रहा था, ठीक है, ओके जी। फिर क्या हो जाएगा, the development of the writing. अब ये बात तो ठीक है मैडम, हमने पूरा का पूरा इसका ज्योग्राफिकल एरिया समझ लिया, इसमें, इसमें ट्रांसपोर्टेशन समझ ली, इसमें गुड्स का जो मूवमेंट था वो समझ लिया। अब आगे की कहानी क्या कहती है, जो मेन थीम है इसका कि writing कहाँ से स्टार्ट हुई। तो चलिए देख लेते हैं writing कहाँ से स्टार्ट हुई, the development of the writing. तो cuneiform is derived from the Latin words senses. तो ये एक Writing का एक पार्ट है cuneiform is derived from the Latin word senses meaning the wedges. अब इस क्यूनिफॉर्म का मीनिंग क्या है समझना बच्चे, क्यूनिफॉर्म का मीनिंग क्या है? क्यूनिफॉर्म का मीनिंग है wedges, right, and forma meaning that shape. इसका मतलब होता है शेप, मतलब किसी भी अगर आप कोई भी लेटर लिख रहे हो, कुछ भी लिख रहे हो, तो वो एक एजेस, एक नुकीले उसमें लिखा जाता था, उनकी शेप ही ऐसी होती थी नुकीली टाइप में, ठीक है। और उनको ना कील, कील जैसे नुकीले ऑब्जेक्ट से, टूल से लिखा जाता था, और ये हर कोई नहीं लिख सकता था। इसको भी बहुत ही स्किलफुल, जो स्किल्ड पर्सन होते थे वो इनको लिखने थे, सबको पढ़ना लिखना नहीं आता था। तो स्टार्टिंग जब writing की हुई तो वो लोग ना कुछ इस तरह के सिंबल्स बनाते थे। अब हम लोग तो समझते नहीं कि किस तरह के सिंबल थे, इसका मीनिंग क्या होता है, लेकिन वो लोग समझते थे, राइट। अब उन्होंने कुछ भी स्टार्टिंग ही मान लीजिए कुछ भी कर दी, ऐसे कर दी, जीरो से कर दी या ऐसे कर दी या ऐसे कर दी, किसी भी तरीके से कुछ भी उन्होंने स्टार्ट कर दिया, तो वही पैटर्न चल पड़ा, तो लोग उसी को ही, अब इन्होंने क्या कर दिया, इस, इस सिंबल को जैसे उन्होंने मान लिया कि ये सिंबल बना करके इसका मीनिंग क्या होता है, ऑक्स होता है, तो जिसको भी ऑक्स से, ऑक्स को बताना होता था तो इस तरह के सिंबल्स वो यूज करते थे। नेक्स्ट हो गया आपका जैसे ग्रेन फिश है, तो ग्रेन, ग्रेन फिश को इंट्रोड्यूस करना होता था तो इस तरह के सिंबल्स बनाते थे। उसके बाद आपका नंबर बोर्ड होती थी तो नंबर बोर्ड को इस तरह से सिंबलाइज करते थे। तो ये ट्रेडिशन जो था वो पहले पिक्चर की फॉर्म में, सिंबल्स की फॉर्म में स्टार्ट हुआ था, बाद में फिर इसकी स्क्रिप्ट आती है तब उसको लिखा जाता है। क्लियर है? अब देखना यहाँ पर क्या कह रहा है, ये क्यूनिफॉर्म जो है वो लेटिन वर्ड से डिराइव्ड हुआ है, इसका मीनिंग क्या है, वेजेस। वेजेस का मतलब होता है किनारे, ठीक है, नुकीले, ये इस टाइप के किनारे जो होते हैं, right. And the forma meaning that shape. The word cuneiform means the wedges shaped letter. Wedges shape मतलब नुकीले आकार के जो अक्षर होते हैं, लेटर्स होते हैं, उन्हीं को क्यूनिफॉर्म कहा जाता है। Is that clear? ये बहुत बार क्वेश्चन आता है कि what do you mean by the one marker में, टू मार्कर में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, इसलिए इसको ध्यान से देखना, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। So the Mesopotamia tablets contain the picture like sign and the numbers. अब आप ये बोलोगे कि मैडम ये टैबलेट्स क्या होती हैं? बच्चे ये खाने वाली टैबलेट्स नहीं है, या कोई ये इलेक्ट्रिक गैजेट नहीं है जिस, जिससे कि आप बोलोगे कि ये तो टैबलेट्स हैं, मतलब टैब, टैब हम लोग यूज करते हैं, तो पहले के टाइम में भी लोग टैब यूज करते थे बच्चे, वो टैब नहीं है ये। आज के टाइम में जब हम पेपर यूज करते हैं ना, कागज यूज करते हैं, तो पहले ये आ, टैबलेट्स यूज किया करते थे। टैबलेट्स क्या होते हैं बच्चे, ये इस तरह की एक चिकनी मिट्टी की बनी होती थी, मतलब ये एक मिट्टी का इस तरह से रेक्टेंगल शेप बनाते थे। वो जब मिट्टी गीली होती थी ना, तो उस गीली मिट्टी में एक कील से, कील नुमा एक वो होता था, मतलब लाइक नेल टाइप का एक टूल होता था, उसी टूल से ये लोग लिखा करते थे गीली मिट्टी पर, राइट। और जब ये मिट्टी सूख जाती थी, जब ये टेबल, ये जो टैबलेट सूख जाता था, सन ड्राइड किया जाता था इसको, तब जाकर के वो दूसरे मतलब कहीं पर दूसरे पर्सन के पास पहुंचाना होता था तो वो इजिली उसको कन्वर्ट करवाते थे। अब इसके पीछे भी एक स्टोरी थी, वो क्या थी कि ये स्टार्टिंग ही कहाँ से हुई, मतलब क्यों जरूरत पड़ी लोगों को। अब देखो सिटी लाइफ होगी तो सिटी सिटीज में क्या होता था कि लिखा पढ़ी का काम, मतलब रिकॉर्ड रखने का काम बहुत होता था, क्योंकि इतनी सारी एक्टिविटी होती थी तो उनका कहीं रिकॉर्ड भी तो रखना होता था ना। तो रिकॉर्ड रखने की जब लोगों को ज़रूरत महसूस हुई, उनकी नीड उनको फील हुई कि भाई ये चीज़ होनी चाहिए, तो ये writing सिस्टम चल पड़ा। हुआ क्या था कि मेसोपोटामिया में एक रूलर थे जिनका नाम एनिमेकर था। तो एनिमेकर को ना लपिस लाउजली चाहिए था, राइट। तो लपिस लाउजली क्या होता है, ब्लू कलर का स्टोन होता है, तो उसको वो चाहिए था। तो उसने कहीं से सुना हुआ था कि उस स्टेट के राजा के पास ना, उस स्टेट में काफी सारा लापिस लाउजली पाया जाता है। तो उन्होंने अपने मैसेंजर्स को, अपने सैनिकों को उस राजा के पास भेजा कि जाकर के लापिस लाउजली लेकर आओ। अब वो सैनिक क्या करता, उसकी तो बात माननी थी, तो सैनिक जो भी मैसेंजर था, सोल्जर था, तो उन्होंने उसको ओबे किया और बहुत सारा मतलब पहाड़ी एरियाज कवर करके, पहाड़ों को कवर करके, नदियों को कवर करके, डेजर्ट्स को कवर करके, तब वो जाकर वहां पर पहुंचा। ठीक है, बहुत दिनों बाद वो पहुंच गया। पहुंचकर जैसे उस वो पर्टिकुलर राजा से मिलता है तो उससे बोलता है कि हमारे राजा ने आपसे लापिस लाउजली, ये जो प्रेशियस स्टोन है वो मंगवाया। उन्होंने कहा तुम कौन हो जो आते ही डायरेक्ट मुझसे बात कर रहे हो कि लापिस लाउजली चाहिए, ऐसे कैसे दे दूं बिना जान ना पहचान, तू मेरा मेहमान। तो उन्होंने कहा कि आ, हमारे आ, जो पहले उस उनको इंट्रोड्यूस किया कि हमारे इतने पावरफुल जो है वो किंग है, ये वो वो करके, तो उन्होंने मना कर दिया, मैं नहीं जानता किसी किंग विंग को, और उसको बेचारे को वापस भेज दिया। इतनी दूर इतनी दूर तो वो बेचारा जैसे तैसे करके वहां पर पहुंचा, फिर उसको बिना खाली हाथ उसको वापस भेज देते हैं, बट बेचारा मायूस होकर वापस आ जाता है। तो इस सिचुएशन में जब जैसे उन्होंने वो सारी बातें अपने आकर के एनिमेकर को बताई, तो एनिमेकर ने कहा कि तुम ना उसको ये बोलना कि दोबारा जाओ, दोबारा बोलना कि तुमने अगर ऐसा काम नहीं किया तो हमारे राजा तुम पर अटैक कर देंगे, तुम्हारे पूरे राज्य को डिस्ट्रॉय कर देंगे, पूरा स्टेट तुम्हारा जो है वो डिस्ट्रॉय कर देंगे और तुम्हारी पूरी जो बादशाहत है वो पूरी की पूरी खत्म हो जाएगी। अब यही नहीं तो, और अगर तुमने दे दिया लापिस लाउजली तो हमारे राजा जो है इनाम में तुम्हें बहुत सारी कुछ बहुत सारी चीजें देंगे इनाम में। ठीक है, वो मैसेंजर फिर से जाता है, इतनी इतना दूर तय करके, रास्ता तय करके, डिस्टेंस को कवर करके फिर से जाता है। तो अब वो धमकी, सामने वाला धमकी दे रहा है आपको, थ्रेटन कर रहा है, तो फिर गुस्सा तो आएगा ना, फिर से बेचारे को भगा दिया उसको। तो फिर वो फिर से आता है। अब भाई अब तो बात नहीं बनी, अब तो कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि एक लास्ट कोशिश करके देख लेते हैं। तो फिर उस एनिमेकर राजा ने क्या किया, एनिमेकर ने कहा, तो वो जो इतनी सारी बातें सेकंड टाइम में राजा ने उनके दिमाग में जो फिट करके भेजी थी कि तुम्हें ये ये बोलना है, उसमें से कुछ बातें तो याद रही उसको, कुछ बातें याद नहीं रही कि क्या बोलना था, वो भूल गया बेचारा, भूल गया तो वो बात अनकही रह गई, वो बात बिल्कुल पहुंची नहीं वहां तक। तो इस सिचुएशन में एनिमेकर ने एक तरकीब निकाली, एक आइडिया निकाला, क्या कि इस तरह की गीली मिट्टी का टैब, वो टैबलेट्स बना करके उस पर कुछ लिख करके कि तुम तुम अब जाओ, ये फाइनल है, इसके बाद फिर हम देखेंगे कि क्या करना है, तुम ये लेकर के और ये एज इट इज उसको दे देना, तुम्हें अपना मुंह बंद रखना है, कुछ नहीं बोलना, मैंने जो कुछ बोलना था अपनी तरफ से वो मैंने इसमें लिख दिया है। तो वो बच्चा उस टैबलेट को लेकर के उस राजा के पास जाता है, उस राजा को, वो राजा उस टैबलेट को देखकर बड़ा इंप्रेस हुआ, उसने कहा कि अरे वाह, आज के टाइम में ऐसी टेक्निक्स तो कोई भी नहीं फॉलो करता, तो ये राजा तो बड़ा ही मतलब बुद्धिमान है, देखो कितनी अच्छी इसने टेक्निक फॉलो करी है। तो वो उससे इंप्रेस हो जाता है और बदले में उसको लापिस लाउजली दे देता है। तो ये कहानी थी किसकी, राइटिंग स्टार्टिंग की, राइट। अच्छी लगी ना? कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना तुम्हें वो जो ये जो स्टोरी मैंने सुनाई है वो कैसी लगी, ठीक है। ओके, तो इस तरह से हमारा राइटिंग पार्ट स्टार्ट हो जाता है। राइटिंग बिगेन इन मेसोपोटामिया कब हुई थी बच्चे? थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड बीसी में। Writing began when the society needed to keep record of the transaction, right. तो ये ट्रांजेक्शन के रिकॉर्ड को रखने के लिए इनकी नीड, इनकी इंपॉर्टेंस का पता चला कि अगर हम ये सारी चीजों का रिकॉर्ड रखेंगे तब जाकर हम अपना व्यापार कर पाएंगे, ट्रेडिंग हमारी डेवलप होगी। क्लियर है? जैसे आज हम पेपरों पेपर्स में लिख देते हैं, आज मतलब पहले पेपर्स में लिखा जाता था, आज हम सारा रिकॉर्ड जो वो सिस्टम में रखते हैं, अपने मोबाइल में रखते हैं, तो ये कहीं ना कहीं रिकॉर्ड रखा जाता है ना प्रूफ के लिए। तो ऐसे ही उस टाइम में टैबलेट्स पर ये सारे रिकॉर्ड रखे जाते थे। क्लियर हो गई बात कि टैबलेट्स क्या होती है? चलिए, wrote on the tablet of the clay, ठीक है। अब चलते हैं आगे की। तो आगे की कहानी क्या कहती है? Scribes would impress wedges shaped sign on wet clay with the sharp end, end of the reed. तो ये बहुत ही नुकीली चीज से लिखा जाता था इस तरीके से। Once written the tablet and dried the hard in the sun dried and would be almost the indestructible. तो जब ये एक बार सूख जाती थी तो इसको डिस्ट्रक्ट करना, इसको इसके साथ छेड़खानी करना, इसको रब करना या इसको दोबारा से वो करना, तो इस तरह की एक्टिविटी मतलब कोई कर ही नहीं सकता था। फॉर एग्जाम्पल कि मैंने आ, किसी पर्सन को, किसी अपने रिलायबल को, वेल विशर को मैंने अपना ये टैबलेट दी, ठीक है, और उसके मन में अगर लालच आता है कि मुझे इस टैबलेट से कुछ भी, मुझे कुछ रब करना है, इसकी जगह कुछ और लिखना है, तो अगर तो वो ऐसा काम करता है, ऐसी एक्टिविटी करता, तो कहीं ना कहीं से पता चल जाता कि ये इसको दोबारा से कहीं ना कहीं से इसके साथ छेड़खानी की गई है, इसको लिखने की कोशिश, रब करने की कोशिश की है। तो अगर तो वो एज इट इज पहुंच जाती तब तो, तो वेल एंड गुड था। अगर बीच में कहीं से भी इसमें कुछ मिस हो जाता या कुछ उनको ऐसा ऐसा डाउट होता कि इसके साथ कोई छेड़खानी की गई है, तब वो जाकर के फिर पकड़ा जाता। तो ये क्या था, ये एक तरीका होता था लोगों को वहां से वहां मैसेज कन्वे करने का। So once it dried the sign could not be pressed on the tables. तो दोबारा से वो नहीं लिखा जाएगा। सूखी मिट्टी पे कैसे लिखा जाएगा? अब इसको सन ड्राइड कर लिया, बिल्कुल सूखी मिट्टी, मतलब ये बिल्कुल पक्की मटेरियल जो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से उस पर साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो जब इसको गीला किया जाएगा, फिर से इसको गूंथा जाएगा, तब जाकर दोबारा एक नई तैयार होगी ना। एक बार इसको लिख लिया, अब इसी पर सूखी हुई पर जब ये हार्ड बन जाते हैं तो इस पर कुछ लिखेंगे तो वो नहीं लिखा जाएगा जैसे कि पहला लिखा हुआ था। क्लियर है? Now this that is this is why the tables occur by the hundreds of the Mesopotamian site. और इसी तरह की हमें मेसोपोटामिया में काफी सारा, मतलब बहुत सारी हजारों हमें टैबलेट्स मिली हैं। By the 26 BC letters become the cuneiform and the language was Sumerian. अब क्या, अब यही बात मैं बताना चाहती थी कि लैंग्वेज कौन सी थी। देखो बच्चे, लैंग्वेज एंड script, these are the two, two different different terms, दोनों डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स हैं। तो सुमेरियन क्या थी? First language of the world, ठीक है। मेसोपोटामिया में, अ, मेसोपोटामिया क्या वर्ल्ड की फर्स्ट जो लैंग्वेज थी, जो लोगों ने लिखना जिसको स्टार्ट किया, बोलना जिसको स्टार्ट किया, वो सुमेरियन थी, राइट। और ये तो हो गई लैंग्वेज, और ये हो गई आपकी स्क्रिप्ट। कौन सी हो गई? ये जो क्यूनिफॉर्म होती है ये हो गई स्क्रिप्ट। कहने का मतलब ये कि लैंग्वेज को लिखने का तरीका कौन बताती है? स्क्रिप्ट बताती है। अब एग्जाम्पल देखना, अब हम हिंदी में राम लिखते हैं, अब हम हिंदी में राम लिखते हैं या सीता लिखते हैं। अब ये हमें इसमें मात्रा यहाँ से यहाँ आनी चाहिए, ये किसने बताया, ये कौन बताता है हमें? ये बताती है स्क्रिप्ट। क्लियर? तो लिखने का तरीका कैसा होना चाहिए, ये जब हमें स्क्रिप्ट पता होगी तब जाकर हम उसको लिख सकते हैं। तो ये हमारी स्क्रिप्ट क्या है हिंदी की? देवनागरी। तो देवनागरी में वो मेथड बताया गया कि आपको इस तरीके से पीछे से मात्रा लगानी है, जो हम छोटी क्लास में पढ़ते हैं। तो क्यूनिफॉर्म हो गई स्क्रिप्ट और सुमेरियन हो गई ये लैंग्वेज। ठीक है, समझ में आ गया? चलिए, so the system of the writing, ठीक है, तो फिर से पढ़ते हैं system of the writing. The sound of the cuneiform sign represented was not the single consonant or the vowel but syllables, right? तो ये सिंगल वो नहीं था, कोई सिंगल, अ, इसका, अ, पर्टिकुलर वो नहीं था कि इसी उसमें लिखा जाएगा। इसके काफी सारे, जैसे हमारे अल्फाबेटिकल लेटर्स होते हैं ना, ए बी सी डी करके 26 लेटर्स होते हैं, ऐसे ही अ आ इ ई होते हैं, वर्णमाला होती है। तो ऐसे ही क्यूनिफॉर्म में भी, सुमेरियन लैंग्वेज उसमें क्यूनिफॉर्म में भी काफी सारे वो होते थे, वॉवल्स होते थे, कॉन्सोनेंट्स होते थे, right. Thus the scribe had the learn the hundreds of sign. तो इस तरह से हमें टेबल्स में काफी सारे साइन देखने को मिले हैं, ठीक है। So he had to handle the wet tablets to get the written before it dry. तो सूखने से पहले इस पर लिखा जाता था। So writing was skilled craft. तो इसीलिए ना राइटिंग हर कोई नहीं कर सकता था उसमें, तो उसको लिखने के लिए एक कला की जरूरत थी, और वो कला, वो आर्ट सबको नहीं आती थी। तो जो बहुत ही स्किल्ड होता था, उसके बारे में लिखना जानता था, वही उसको लिखता था, बाकी नहीं लिखते थे। It conveys the visual form of the system sound of the particular language, right. तो जैसे पर्टिकुलर लैंग्वेज के साउंड्स होते हैं, जैसे हम हमारे हिंदी के साउंड्स क्या हो गए, अ ई हो गया, आ हो गया, री हो गया, तो इस तरह के जो साउंड्स निकलते हैं, ऐसे ही सुमेरियन लैंग्वेज में भी साउंड थे और उसी साउंड्स को फिर लिखा जाने लगा। अब जैसे उन्होंने बोला होगा, कभी बोला होगा, गले से आवाज निकली होगी, आ ई ऐसे लिखा होगा, तो बस उसी को ही उन्होंने कन्वर्ट करके उसमें, अ, पिक्चर्स के फॉर्म में लिखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो ये होगी हमारी क्या, राइटिंग। अब हम करते हैं लिटरेसी। अब ये लिटरेसी क्या होती है बच्चे, देखो, king and very few could read and write. King समेत बहुत ही कम लोग होते थे जो लिखना पढ़ना जानते थे, और जो लिखना पढ़ना जानते थे वो अपने आप को बहुत फन्ने खा समझते थे, हमें तो बहुत सब कुछ आता है, तुम्हें तो कुछ नहीं आता, तुम तो डफर हो, ये हो वो। तो जिनको लिखना पढ़ना आता बहुत ही बोस्टफुल, मतलब अपने आप को बहुत ही बोस्ट, बोस्ट करते थे, मतलब बहुत ही शेखियां मारते थे, राइट। तो वो बोलते हैं ना, अंधों में काना राजा, तो न-, अनपढ़ों में पढ़ा लिखा कुछ ऐसा होता है, right. So king and the few very could read and write. After that they were hundreds of the sign to learn and the many of these were complex. ठीक है, तो कुछ पढ़े जा सके और कुछ नहीं पढ़े जा सके। अब जैसे मैं पिछले वाली स्लाइड्स पर एक बार आऊंगी तो पीछे वाली स्लाइड में ये बताया गया है, जैसे देखिए कुछ ऐसे लेटर्स होते थे जो कि हमें थोड़ा सा समझ में आता है कि जैसे ये पैरेट है, ठीक है, फिर उसके बाद इसको इसमें कन्वर्ट किया गया, फिर उसके बाद इसको जब पढ़ा लिखा गया तो इसका मीनिंग ये निकाला गया। तो कुछ लेटर्स तो हमें समझ में आ गए, लेकिन बहुत सारे लेटर्स ऐसे थे जो हमें समझ में नहीं आए, राइट। तो वो समझ में नहीं आए, क्यों नहीं आए? क्योंकि वो हमें सिंबल्स का पता ही नहीं था। So if a king could read, अगर तो राजा को पढ़ना आता था, they that was recorded in his boastful inscription. तो वो जो इंस्क्रिप्शंस लिखवाते थे ना, इंस्क्रिप्शंस क्या होते हैं, जो अपनी प्रशंसा में, अपनी प्रेजिंग में, अपने uh, उसमें लिखवाते थे, बड़ी बड़ी शिलालेखाओं पर लिखवाते थे, पत्थरों पर लिखवाते थे, मंदिरों के टेम्पले उस पर लिखवाते थे, दीवारों पर लिखवाते थे, राइट। तो वो अपने बारे में बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर लिखवाते थे। क्यों? क्योंकि उनको पढ़ना लिखना आता था और उसी पढ़ने लिखने की वजह से वो अपनी अपनी प्रशंसा में, अपनी प्रेज में काफ़ी कुछ लिखवाते थे। दीवारों पर लिखवा दिया, बड़े बड़े पत्थरों पर लिखवा दिया, और जगह जगह पर वो जो जैसे आज के टाइम में बैनर्स लगे होते हैं ना, पैम्पलेट्स लगे होते हैं, इस तरह से जगह जगह पर वो लिखवाते थे ताकि राज, लोगों को राजा के बारे में पता चलता रहे। Writing writing reflected the mode of the speaking. अच्छा, ये जो राइटिंग होती थी, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, अब मैंने क्या बोला, जैसे हम लोग बोलते हैं, अब वो लिख सकते हैं, तो वो हम जैसे जैसे बोलते हैं वैसे वैसे लिखते हैं। सेम यही पैटर्न उस टाइम भी था। तो लोगों जैसे जैसे रिफ्लेक्ट करता था बोलने का, एक वर्बल कम्युनिकेशन होता था, उसी को ही उसमें रिटर्न फॉर्म में लिख दिया जाता था। It was the kinship that organise trade and writing. और इस तरह से किनशिप से ही राइटिंग स्टार्ट होती है। किनशिप का मतलब राजाओं से ही वो राइटिंग वाला पार्ट स्टार्ट होता है। क्लियर हो गया बच्चे? ठीक है, ओके, चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, ये लिटरेसी था, देखो किस तरह से था, bilingual glossary showing the Sumerian and the Akkadian language. तो ये दो लैंग्वेज है, पहले सुमेरियन थी, सुमेरियन को रिप्लेस किसने किया? अकेडियन ने, ठीक है, दोनों लैंग्वेज है ये। Urbanisation the southern Mesopotamia, temples and the king. अब देखो बच्चे, जो टेम्पल्स होते थे ना, ये साउथ साइड से स्टार्ट हुए थे। हमारे इंडिया में भी अगर हम बात करें कि टेम्पल्स कहाँ से स्टार्ट हुए थे, तो साउथ साइड से स्टार्ट हुए थे, और ऐसे ही मेसोपोटामिया के साउथ डायरेक्शन से ही टेम्पल्स बनना स्टार्ट हुए थे, सदर्न पार्ट से ही टेम्पल्स बनना स्टार्ट हुए थे। और क्या कहा गया है, by the 5000 BC settlements begin in Mesopotamia. तो सेटलमेंट का मतलब होता है लोगों ने बसना, रहना, घर बनाकर रहना, एक जगह स्टे होकर रहना। कब स्टार्ट किया? ये किया था 5000 बीसी में, ठीक है। नेक्स्ट आता है it began the earliest city emerge from some of, जो अर्लीस्ट सिटी है, मतलब जो सबसे पहले की सिटी है वो कब इमर्ज होना स्टार्ट हुई? तो the earliest city emerge from from some of these settlement. तो जो जो भी सिटीज सबसे पहले बनी, जैसे बेबीलोन बनी थी, फिर उर बनी, उरुक बनी, मारी बनी, बहुत सारी ऐसी सिटीज थी जहां पर कमर्शियल एक्टिविटीज होती थी, जहां पर लोग बहुत तरह की अपनी ट्रेडिंग के पर्पज से एक्टिविटीज करते थे। तो इनको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। So there are three kinds of city, तीन टाइप की सिटीज होती थी, थ्री टाइप की सिटीज होती थी। कौन कौन सी? फर्स्ट होगी हमारी cities that developed the around the around temples. अब मान लीजिए कहीं पर टेम्पल का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, टेम्पल बनाया जा रहा है, मंदिर बनाया जा रहा है, वहां पर मंदिर बनाने के लिए, टेम्पल के कंस्ट्रक्शन के लिए ब्रिक्स चाहिएगी, सीमेंट चाहिएगी और आयरन आयरन चाहिए होंगे, आयरन रॉड चाहिए होगी या कुछ भी एक्सवाइजेड मेटल चाहिए होगा, डेकोरेटेड मटेरियल चाहिए होगा। तो उस सिचुएशन में लोग जो दूर दूर से सामान लेने के लिए जाते थे, जो भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल था मटेरियल था दूर दूर से लेने जाते थे। तो जो दूर से लेने जाते थे उन्होंने, बीच के लोगों ने क्या सोचा कि हम वहां से लेकर आते हैं और मंदिर के आसपास में ही अपनी शॉप्स लगा करके और मंदिर में जो भी कंस्ट्रक्शन का मटेरियल चाहिए होगा वो उनको दूर ना जा करके हम ही लोग वहां पर लेकर बैठ जाते हैं, तो इसको हमें प्रॉफिट होगा, साथ में उनको भी दूर नहीं जाना पड़ेगा। तो जो कंस्ट्रक्शन टेम्पल के आसपास में आ, मतलब जो टेम्पल को बनाने में जो कंस्ट्रक्शन चल रही थी उसके आसपास में लोगों ने अपनी सेटलमेंट स्टार्ट कर दी, अपनी शॉप्स लगाई और वहां पर उनको प्रॉफिट होने लगा। प्रॉफिट होने लगा तो उन्होंने परमानेंटली अपनी वहीं पर सेटलमेंट कर ली। एक तो ये सिटी हो गई। दूसरी कौन सी थी? दूसरी सिटी थी हमारी कि cities that developed as the centre of the trade. एक वो था जहां पर कमर्शियल एक्टिविटीज होती थी, ये तो कंस्ट्रक्शन टेम्पल वाला पार्ट हो गया। अब जहां पर कमर्शियल, that means कि ट्रेडिंग के पर्पज से, अब दिल्ली है, दिल्ली क्या है, कमर्शियल एक्टिविटीज वहां पर ज़्यादा होती है, लेन देन ज़्यादा होता है, तो विजिटर्स वहां पर आते हैं। तो एक तरह से ट्रेड का जो एक सिस्टम चला है तो वो उसको डेवलप होने का जो मेन सिटी है, मेन प्लेस है जहां पर, तो वो दिल्ली हो गया। लोग सबको पता है कि दिल्ली में ये जो एक्टिविटीज़ होती है, ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती है, यहीं से सारा लेन देन होता है। तो हमारे जो एडमिनिस्ट्रेशंस हैं, हमारी गवर्नमेंट के मोस्टली ऑफिसेज भी वहीं पर हैं। तो ये सारा क्या हो गया आपका, cities that developed as the centre of the trade. तो वो प्लेस थे जहां पर सारा ट्रेडिंग के पर्पज से वो सेंटर बनाए गए थे कि एक प्लेस बनाया गया, वहां पर उनके सारे ऑफिस रहने लगे। जैसे यहाँ पर भाई सीमेंट बहुत अच्छी मिलती है, यहाँ पर लकड़ी बहुत अच्छी मिलती है, यहाँ पर वो चीज़ बहुत अच्छी मिलती है, तो उनको वो पता है कि वो प्लेस वहां पर है, तो वहीं से ही वो ट्रेडिंग एक्टिविटीज स्टार्ट हो जाती है, राइट। और थर्ड था हमारा इंपीरियल सिटी, जहां पर राजा लोग रहते थे, ठीक है, उसको कहा जाता है इंपीरियल सिटी। जहां पर राजा का पैलेस होता था ना, उसको इंपीरियल सिटीज बोला जाता था, ठीक है। तो ये थी हमारी तीन टाइप की सिटीज। अब हम बात कर लें earliest temple known as the small shrine. तो पहले के जो बहुत पहले के जब टेम्पल स्टार्ट किए थे लोगों ने, तो वो जो छोटे से एक छोटा सा कमरा होता था, रूम होता था, उसमें भगवान की एक दो मूर्तियां रखी जाती थी। पहले तो ऐसा होता था, कच्ची ईंटों से बना होता था और घर में ही छोटा सा रूम होता था, उसमें थोड़े से एरिया में वो टेम्पल बना दिया जाता था। लेकिन धीरे धीरे टेम्पल्स को भी बहुत ज़्यादा एग्जीक्यूट किया जाने लगा, टेम्पल्स को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाने लगी कि मंदिर जितना शानदार होगा उतना ही लोग ज़्यादा उससे अट्रैक्ट होंगे। So the earliest earliest known temple was a small shrine made of the unbaked bricks. अभी बताया ना कच्ची ईंटों से बना होता था। Temples were the residence of the various god. तो वो जो रेजिडेंशियल एरिया में घर के बीच में ही एक बनाया जाता था, रूम uh, छोटा सा बनाया जाता था, वहां पर गॉड्स की, भगवानों की मूर्तियां रखी रख दी जाती थी। और वो जो जिस गॉड को वर्शिप करते थे वो मून गॉड होता था, मून गॉड ऑफ उर। उर कौन सा था बच्चे? उर आ, उनकी एक सिटी का, मेसोपोटामिया की सिटी का नाम था उर। और उर में अलग, मतलब अलग अलग एरियाज में, अलग अलग शहरों में, सिटीज में लोग अलग अलग भगवानों को पूजा कर, भगवानों की पूजा करते थे। तो उर की उर की बात बताई गई है। उर में गॉड मून को यहाँ पर वर्शिप किया जाता था। And for Inanna the goddess of the love. और उर में ही गॉड होता था मून और उनकी गॉडेस होती थी इनन्ना। इनन्ना को goddess of love and war बोला गया था, मतलब एक देवी और एक देवता। देव का नाम था, मतलब जो देवता था उनका नाम था मून, और जो देवी थी गॉडेस थी उनका नाम था इनन्ना। इनन्ना को ही लव और वॉर का, वॉर की गॉडेस माना जाता था, राइट। तो वो इनकी पूजा करते थे। Temples become larger over the time. तो धीरे धीरे टेम्पल्स का एरिया भी बढ़ने लगा। पहले तो छोटा सा रूम होता था, फिर धीरे धीरे वो रूम बड़ा होने लगा। लोग घरों में तो चलो बनाते ही थे छोटा सा, लेकिन बाहर भी एक एक ओपन स्पेस एरिया में लोग टेम्पल्स को भी बनवाने लगे थे, right. So temple became the larger over the time, इनका साइज बड़ा होता चला गया। With the several room around open country yards. Temples always had their the outer wall go outer walls going to and about the regular interval and the god was focused of the worship. अब रेगुलर इंटरवल का मतलब होता है कि जगह जगह पर अच्छे अच्छे अब बड़े बड़े टेम्पल बनने लगे, छोटे टेम्पल नहीं बनने लगे, बड़े बड़े टेम्पल लग, बनने लगे। उनके अंदर भगवानों की मूर्तियां रखी जाती थी जो उनके वर्शिप्स का रीजन बनती थी, लोग उनको वर्शिप करते थे, ठीक है। तो ये था टेम्पल्स के बारे में। अब नेक्स्ट करेंगे Archaeological record, uh, records show that villages were periodically relocated the Mesopotamian history because of the flood in the river and changed the course of the river. अब अब देखो क्या होता था कि लोगों ने रिवर तो थी, तो रिवर में रेनफॉल की वजह से फ्लड आ जाती थी, जो वाटर लेवल था वो रेज हो जाता था, तो फ्लड की वजह से पूरा का पूरा जो उसके आसपास में गांव बसे हुए थे वो पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता था, राइट। अब लोगों ने जब वो डिस्ट्रॉय ही हो गया तो एक नए तरीके से उन्होंने अपनी लाइफ को स्टार्ट किया। तो इसमें बताया गया है archaeological record show that, archaeological के रिकॉर्ड्स के अनुसार हमें ये पता चलता है कि villages were periodically relocated in the Mesopotamian history. उनको रीलोकेट किया जाता था। क्यों किया जाता था? क्योंकि फ्लड आने की वजह से पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता था। Because of the flood in the river and change the course of the river.
There were man there were man made problems as well. तो ना सिर्फ नेचुरल कम्युनिटीज उनको सफर करनी पड़ती थी, बल्कि वो सफर होते थे, बल्कि कुछ मैन मेड प्रॉब्लम्स भी होती थी। Those who lived the upstream, अब देख लो यहाँ पर समझना कि एक रिवर है, ठीक है, वो रिवर फ्लो करती है इस तरीके से, रिवर फ्लो कर रही है, राइट। तो ये तो हो गया उसका अपस्ट्रीम, ये क्या हो गया उसकी अपस्ट्रीम होगी, ये कौन सी होगी उसकी लोअर स्ट्रीम हो गई, राइट। तो जो ये लोअर स्ट्रीम है, ये जो अपस्ट्रीम है, मतलब उसी रिवर को उन्होंने क्या कर दिया, स्ट्रीम्स में डिवाइड कर दिया। अब जो लोग ऊपर की तरफ रहते थे, यहाँ पर जो रहते थे, फ्लो कर रही है, जहां से वो फ्लो होकर आ रही है ना जिस एरिया से, तो वहां पर भी लोग रहते होंगे, जहां से वो फ्लो होकर जा रही है तो उस वाले एरिया में भी, तो ऊंचाई की तरफ और नीचाई की तरफ जो वो स्लाइड करती है, जो वो फ्लो करती है, तो अपस्ट्रीम वाले लोग क्या करते थे, अपस्ट्रीम वाले लोग नीचे क्या करते थे, पानी कम देते थे। इनको बहुत ज्यादा सफर करना पड़ता हो, पड़ना होता था। क्यों? क्योंकि इनके एरियाज में वाटर स्कार्सिटी होती थी, वाटर की कमी को देखा जाता था, पानी की कमी हो गई। क्यों कमी हो गई? क्योंकि सारा पानी जो है, मतलब मैक्सिमम पानी जो है ये वाला यूज कर लेते थे, बाकी जो थोड़ा बहुत बचता था, तो रिवर होती है ना बच्चे, अपने साथ बहुत सारे कंकड़ पत्थर मिट्टी ये सब लेकर, मतलब एक सिल्ट बनाती है, तो कंकड़ मिट्टी पत्थर ये सारी चीजें लेकर आती हैं। तो लेकर आ रही, अब ये कहाँ से तो फ्लो होगी ना, ये यहीं से फ्लो होगी, तो जब ये अपने साथ बहुत सारी चीजों को बहा कर लेकर आएगी तो यहाँ तक तो वो ठीक है जैसे तैसे पहुंच गई, लेकिन बहुत सारे लोग क्या, मतलब इनमें से लोग क्या करते थे, इन अपस्ट्रीम की ये ड्यूटी होती थी कि जो भी रिवर अपने साथ में बहा कर लेकर आई है उसको साफ करना ताकि पानी आगे निकल जाए। लेकिन ये अपने अपने लेजीनेस की वजह से या तो कुछ जानबूझकर नहीं करते थे, या कुछ होता था कि अब देखा जाएगा जो भी होता। तो ये जो सिल्ट की वजह से पानी यहाँ पर, ये जो मिट्टी की वजह से पानी यहीं पर रुक जाता था और इधर पानी फिर थोड़ा आता था, तो इनको बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो आए दिन इन दोनों में कॉन्फ्लिक्ट्स होने लगे, ठीक है, तो होते रहते थे इस सिचुएशन में। So there were the man-made problem as well. The uh, those who lived on the upper stream stretches the channel could divert so much water in their fields. तो ये लोग क्या करते थे, इनका बहुत सारा पानी अपने अपने फील्ड्स को इरिगेट करने में लगा देते थे, क्योंकि यहाँ तक तो पानी ठीक ठाक आ रहा है, बहुत अच्छे से आ रहा है, लेकिन दिक्कत तो इनको हो रही थी ना, लो स्ट्रीम वालों को जो लोअर पार्ट पर रहते थे। So much water river in the field, villages of the downstream were left without water. और यहाँ पर जो लोअर स्ट्रीम में रहते थे, लोअर पार्ट में रहते थे, इनको पानी नहीं मिलता था और ना तो ये अच्छे से इरिगेट कर पाते थे और ना ही इनकी कोई जो घरेलू एक्टिविटीज होती हैं, वाटर के यूजेस होते हैं, वो कर पाते थे। ठीक है, क्लियर है बच्चे? तो पहले इस तरह के जो टेम्पल्स भी दिखाए गए हैं, घर भी दिखाए गए कि इस तरह के वो घर होते थे और इस तरीके के बने होते थे। ठीक है, अब हम करते हैं in Mesopotamia society the nuclear family system. अब बात आती है कि मेसोपोटामिया में फैमिली सिस्टम कैसा था। फैमिली सिस्टम, अब देखो यहाँ पर ना घरों में आपको कहीं भी विंडोज दिखाई नहीं देगी। दैट मीन्स कि एक घर होगा, इतना बड़ा घर होगा या छोटा होगा, तो उसमें ना एक ही एंट्रेंस गेट होता था बस, उसके उसके अलावा घर में खिड़की दरवाजे ये कुछ नहीं होता था, एक ही एंट्रेंस एक ही एग्जिट होता था, एक से ही। तो ये लोग अपनी प्राइवेसी का बहुत ख्याल रखते थे। तो कोई भी अगर बाहर से आ रहा है तो वो डायरेक्ट एंट्री नहीं करता था। मतलब मान लीजिए कि अगर इसका जो एंट्रेंस गेट है वो यहाँ पर है, तो वो डायरेक्ट वो अंदर की चीजें नहीं देख सकता कि किचन दिख रही है, एंट्रेंस से ही किचन दिख रही है, एंट्रेंस से ही बाथरूम दिख रहा है, एंट्रेंस से ही बेडरूम दिख रहा है, एंट्रेंस से ही ड्राइंग रूम दिख रहा है। नहीं, वो क्या करते थे, पहले एंट्रेंस एंट्रेंस गेट में एंटर हुए, उसके बाद यहाँ जाएंगे, उसके बाद यहाँ जाएंगे, उसके बाद यहाँ। तो इस तरीके से अलग अलग रूम्स में जाने के लिए उनको एक ही एक ही रास्ते पर नहीं चलना होता था, एक ही लाइन में नहीं बने होते थे, अलग अलग भूल भुलैया टाइप में बना होता था। क्यों? क्योंकि ये लोग प्राइवेसी का बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे। ठीक है, तो यहाँ पर अब बताया गया है in the Mesopotamian society nuclear family system was norm. तो न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम होता था, दैट मीन्स कि फादर मदर और उनके बच्चे। ठीक है, ज्वाइंट फैमिली नहीं होती, न्यूक्लियर फैमिली होती थी। सो बिग फैमिली नहीं होती थी, स्मॉल फैमिली होती थी। So the father was the head of the family. अच्छा, हेड ऑफ द फैमिली कौन होता था? Head of the family father होते थे। ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे कि आपके घर में हेड ऑफ द फैमिली कौन है, मम्मी या पापा। देखो, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, सिर्फ ये तो मैं एक मजाक के तौर पे पूछ रही हूँ कि आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है कि किस आपके घर में हेड ऑफ द फैमिली कौन है, दादाजी हैं, दादी हैं, मम्मी हैं, पापा हैं, कौन है। ठीक है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। ठीक है, क्लियर? हाँ जी, ऐसा नहीं बोलना कि हमारी मैडम ने पूछा है और इसमें जरूर बताना है, ऐसे नहीं, जस्ट नॉर्मली पूछ रही हूँ मैं। ठीक है, so we know little about the procedure of the marriage. अब बात करते हैं कि मैरिजेस कैसे होती थी वहां पर। लड़की की जब उम्र हो जाती हो जाती थी तो उनसे ना ज़बरदस्ती, जैसे हमारे इंडियन कल्चर में क्या होता है कि आ, अभी थोड़ा सा कल्चर चेंज हुआ है, तो पहले क्या करते थे लोग आ, अपनी बेटी से बिना पूछे ही उसके लिए लड़का ढूंढ देते थे और फिर उससे शादी करवाते थे। ठीक है, तो इससे भी पहले क्या हुआ था, चाइल्ड मैरिज का सिस्टम चल रहा था, तो बचपन में ही शादी हो जाती थी। लेकिन मेसोपोटामिया में ये बात बहुत अच्छी लगी कि we know that the little about the procedure of the marriage, the declaration was made about the willingness of the marriage by the bride and the bride parents. तो जब लड़की के लड़की और लड़की के घर वाले जब राजी होते थे तब जाकर शादी का सिलसिला आगे बढ़ता था। अगर उसने एक बार मना कर दी कि नहीं मुझे अभी नहीं करनी है और अभी जो है आ, बाद में, या लड़की अभी नहीं उसकी एज हुई है या कुछ भी एक्स वाई जेड उसे मना करना होता था तो वो मना करते थे, फिर उसकी मर्जी के खिलाफ जा करके शादी नहीं कर सकते थे। ये सिस्टम बहुत अच्छा लगा है ना, क्लियर? ओके जी, ठीक है।
Life in the city, life in the city, तो सिटी के लोगों की लाइफ कैसी होती थी, राइट? सिटी लाइफ कैसी होती थी अब हम जान लेते हैं। देखो नैरो वाइडिंग स्ट्रीट, अब ये जो सिटी होती थी बच्चे ये प्लान्ड नहीं थी। प्लान्ड इन द सेंस कि कोई प्लान, प्लानिंग करने के बाद उसको, जैसे यहाँ से, यहाँ से रोड निकलेगा, इस तरफ घर होंगे, यहाँ से रोड निकलेगा, इस तरफ घर होंगे, यहाँ से रोड निकलेगा, उधर से निकलेगा, तो एक ना सिस्टमैटिक तरीके से घरों को बनाया जाता था। लेकिन मेसोपोटामिया में ऐसा कहीं भी एविडेंस नहीं मिला। तो कोई आप देख रहे हो ना कि ये, ये स्ट्रीट यहाँ पर जा रही है, तो स्ट्रीट क्या होती थी, नैरो होती थी। अब ये, ये यहाँ से यहाँ चली गई, यहाँ से इधर चली गई, तो ये, ये थोड़ा ना बहुत ही पजलिंग टाइप में था, राइट? तो खिचड़ी सी मची हुई थी, यही नहीं पता होता था कि कहाँ जाना है, कौन सी गली में जाना है, किधर भी लोग घुस जाते थे। तो सिस्टमैटिक तरीके से वो नहीं बना हुआ था। तो बताया जाता है कि नैरो वाइडिंग स्ट्रीट, अब ये स्ट्रीट बहुत नैरो होती थी, बहुत ही सिकुड़ी सिकुड़ी होती थी, इसमें बहुत सारा एक बड़ा व्हीकल नहीं जा सकता था, बड़ी, तो इससे ना क्या करते थे लोग, बुलक कार्ट से चलते थे। तो जो भी सामान ले जाना लाना होता था तो बुलक कार्ट्स के थ्रू ही उनको सामान को ले जाया जाता था, right. So it indicates that the wheeled carts could not have the reach many of the houses. अब यहाँ से जब बुलक कार्ट चल रही है, ठीक है, तो यहाँ से जैसे जैसे उसको रोड मिलेगा पहुंच जाएगी। अब इस बुलक कार्ट को इस वाले उस पर आना है, तो ये कैसे पहुंचेगी, नहीं पहुंचेगी। तो कई बार ऐसा होता था कि बीच में सामान उतारना होता था, लोग पैदल चलकर फिर अपना सामान लेकर आते थे, right. So sacks of the grain, sacks, sacks किसको बोलते हैं, बोरियों को। तो अनाज की जो बोरियां होती थी, राइट, तो sacks of the grain and the firewood would have reached on the donkey cart. तो उस सिचुएशन में क्या किया जाता है, बुलक कार्ट जहां से नहीं जा रही है तो उस टाइम उस सिचुएशन में डंकी को याद किया जाता था, गधे को याद किया जाता था। गधे पर लाकर लाद करके डंकी को, डंकी पर बहुत सारी लकड़ियों को लाद करके, जैसे ग्रेन्स सेक्स हो गए या फिर वुड, वुड हो गई, तो उनकी पीठ पर लाद करके फिर वो अपने घरों तक लेकर जाते थे। तो यहाँ पर वो डंकी बहुत काम आता था उनके, ठीक है। So the town planning and the street drains were absent and were. अब उर की बात हो रही है, ये पूरा का पूरा जो पार्ट है ये किसका है, ये उर का पार्ट है। उर क्या था, उर सिटी थी मेसोपोटामिया की, ठीक है बच्चे। तो ये क्या था, town planning and the street drains were absent, absent at Ur, ठीक है। तो उर में ये सारी चीजों के एब्सेंस देखी गई थी। तो instead of the drain clay pipe were found in the inner country yard of the houses. ठीक है, ड्रेनेज सिस्टम था लेकिन बहुत अच्छा नहीं था जितना कि हमने हड़प्पा सिविलाइजेशन में, हम जब ट्वेल्थ में आएंगे तब पढ़ेंगे। मेसोपोटामिया का जो ड्रेनेज सिस्टम था वो वर्ल्ड का दी बेस्ट ड्रेनेज सिस्टम माना जाता है, लेकिन ऐसा हमें मेसोपोटामिया में कहीं भी ड्रेनेज सिस्टम को बहुत अच्छा हम नहीं कह सकते। ठीक है था, लेकिन वो बहुत अच्छा नहीं था, ठीक है। तो houses roof slope towards the rain water and the channelled via the drain pipes into the sumps of the inner countryside. तो ठीक है, उसका ड्रेनेज सिस्टम था कि जो पानी होता था वो स्लोप हो जाता था, मतलब कि वो स्लोपिंग, जैसे इस तरह के घर बने होते थे ना, तो उनकी छत ना इस तरीके से बनी होती थी, राइट। तो पानी जब बारिश का पानी आता था तो वो रुकता नहीं था, वो निकल जाता था, ऐसे बह जाता था, उनकी छत पर पानी नहीं रुकता था। और फिर से इसी रेन वाटर को क्या किया जाता था, पाइप के थ्रू उसको निकाला जाता था, ड्रेन किया जाता था और फिर इसी को एक बड़े से उसमें क्या करके कंट्री यार्ड में बड़ा सा गड्ढा बना करके, जैसे वो जो होता है ना वाटर, वो बोलते हैं उसको रेन वाटर हार्वेस्टिंग करते हैं, तो इस तरह का सिस्टम भी वहां पर देखा गया है। ठीक है, अब चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे की कहानी क्या कहती है, the trading town in a pastoralization in the pastoral zone. अभी पेस्ट्रल जोन क्या है, बिल्कुल सही समझा आपने, पेस्ट्रल जोन होता है जहां पर एनिमल हस्बेंड्रीज की जाती है, मतलब पशुओं को पाला जाता है, उनसे बने प्रोडक्ट को जो सेल परचेज किया जाता है, तो इस तरह से वहां पर एनिमल से रिलेटेड ये ट्रेडिंग होती है, राइट। सो पेस्ट्रल जोन क्या होता है, यही होता है। आफ्टर द 2000 BCE, क्या कह रहा है, आफ्टर द 2000 BC, after की बात हो रही है, 2000 साल बाद की बात हो रही है। रॉयल सिटी ऑफ मारी, अब यहाँ पर एक और सिटी की बात हो रही है, किसकी, मरी की। इसको मरी भी बोल सकते हो, मारी भी बोल सकते हो, right. So Mari flourished flourished Mari was located on the upstream of the Europe. अभी हमने क्या डिस्कस किया था, अपस्ट्रीम थी और एक लोअर स्ट्रीम थी। जो मारी जो सिटी थी बच्चे, वो अपस्ट्रीम पर लोकेटेड थी, जहां पर पानी बहुत अच्छे से आता था। जब पानी जहां पर अच्छा होगा तो एग्रीकल्चर भी अच्छा होगा, वहां पर एनिमल हस्बेंड्री बहुत अच्छे होंगे, पशुओं को अच्छे तरीके से पाला जाएगा, क्योंकि जैसा देखो, जैसे जितना इसको खिलाओगे पिलाओगे तो सेहत भी तो उतनी अच्छी होगी ना। तो इस सिचुएशन में वहां पर जो थी ग्रीनरी बहुत ज्यादा थी, ठीक है। So it was located on the upstream of the Euphrates. Agriculture and animal rearing were carried out of this region. तो एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छे से होता था और एनिमल रियरिंग भी बहुत अच्छे से होती थी, राइट। पशुओं को भी बहुत अच्छे से पाला जाता था। Most of the region was use for the pasturing sheeps and the goat. इसमें बहुत सारे ऐसे रीजन्स थे, बहुत सारे ऐसे एरिया थे जहां पर भेड़ बकरियों को पाला जाता था। Herders exchange the animals cheese, leathers, meats and return for the metal tool. अब एनिमल्स जो वो करते थे, रियरिंग करते थे, तो वो आपस में ऐसे ही लेन देन करते थे कि अगर उन्हें अगर ग्रेन्स चाहिए होता है तो वो अपने जैसे उनके जो जो भी एनिमल प्रोडक्ट होते थे वो उनको देते थे, बदले में उनसे ग्रेन्स लेते थे। ऐसे ग्रेन वालों को अगर एनिमल प्रोडक्ट चाहिए होते थे तो वो उनसे वो एनिमल प्रोडक्ट लेते थे, बदले में उनके ग्रेन्स देते थे, ठीक है। तो इस तरह से उनका बार्टर सिस्टम चलता था। ये बात किसकी हो रही है बच्चे, बात हो रही है ये मारी की, ठीक है। चलिए, Nomadic groups of the western desert filtered into the prosperous agriculture land. अब नोमैडिक ग्रुप क्या होता है बच्चे? नोमैडिक ग्रुप होता है जो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते हैं, मतलब एक जगह रिसोर्सेज खत्म हो गए तो वहां पर रिसोर्सेज खत्म होने की वजह से वो दूसरी जगह पर चले जाते हैं, वहां पर रहना स्टार्ट करते थे। कुछ टाइम वहां पर रहे, वहां के रिसोर्सेज खत्म हो गए तो फिर दूसरी जगह रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से उनको कहा जाता है nomadic groups of the western desert uh, filtered into the prosperous agriculture land, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि जो डेजर्ट एरिया था, ठीक है, तो डेजर्ट एरिया Nomadic groups of the western desert filtered into the prosperous agriculture land. तो जो नोमैडिक जो ग्रुप होता है वो डेजर्ट एरिया में भी क्या करते हैं, मतलब उसमें एग्रीकल्चर वगैरह लैंड में उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। Such groups would comes the herder. अब ये आपने भी देखा होगा राजस्थान में ना, ये जो गाय वैसे बड़ी बड़ी सींगों वाली गाय होती है, तो ये कोई भी जो वो होता है शेफर्ड्स होता है, गड़ी मतलब जो चरवाहा होता है जिसको बोलते हैं ग्वाला, जो गाय भैंसों को भेड़ बकरियों को चलाता रहता है, तो वो इतने सारे उनके पास एनिमल्स होते हैं, राइट। तो वो वहीं से तो आते हैं, डेजर्ट एरिया से, रेगिस्तान वगैरह से तो आते हैं ना। So such groups comes uh, as a herder, harvest laborers and hired the soldiers and settle down. तो ये कौन होते थे? यहीं से ही लोग जो है एनिमल, वो, वो यहीं से ही लोग क्या होते थे, हर्डर्स होते थे, इन्हीं में से ही हार्वेस्टिंग लेबर्स होते थे, जो कटाई के दौरान जिनको हायर किया जाता था कि तुम हमारी फसलों को काट दो, हम तुम्हें इतने पैसे देंगे या इतना ग्रेन देंगे या इतने एनिमल प्रोडक्ट देंगे, right. And the hire soldiers and settle down. अब धीरे धीरे वो वहां पर सेटल डाउन होने लगे क्योंकि वहां पर उनको काम मिलने लगा। जहां पर काम मिलेगा तो वहां पर लोग सेटल्ड होना स्टार्ट हो जाएंगे। So these include the Akkadians. अब इन ग्रुप्स में, ये जो नोमैडिक ग्रुप्स थे, इनमें कौन कौन थे? अकेडियंस थे, ठीक है, अकेडियंस थे, एरोमाइट्स थे, एमोराइट्स थे और असेरियंस थे और आर्मेनियंस थे, राइट। तो ये जो ग्रुप होता है नोमैडिक, जो नोमैडिक ग्रुप थे, तो इनमें से कुछ लोग एग्रीकल्चर का काम करते थे, कुछ लोग हार्वेस्टिंग का काम करते थे, कुछ लोग क्या करते थे, कुछ लोग हर्डर्स होते थे और इन्हीं में से ही हार्वेस्ट लेबर होते थे, हायर्ड सोल्जर्स होते थे। तो इन्हीं कम्युनिटी में से बताया गया है कि ये लोग कौन कौन से कहाँ से इमर्जिस हुए थे जो इस तरह की एक्टिविटी करते थे। अकेडियंस होते थे, एमोराइट्स होते थे, असेरियन होते थे और आर्मेनियंस थे, right. Officer of this town would go would go abroad. अब इस टाउन का, इस शहर का जो ऑफिसर होता था, ऑफिसर कौन, जो इस पूरी पूरे शहर का जो हेड होता था, वो क्या होता, would go abroad, inspect of the cargo and and levy levy a charge of about the one tenth of the value of the good. अब देखो बात कहाँ पर आती है, बात आती है कि जो इस सिटी uh, एरियाज में रहते थे, सिटी में रहते थे, तो उनका एक मेन हेड होता था। तो जो यूफ्रेट रिवर के थ्रू जो भी ट्रेडिंग होती थी, ट्रांसपोर्टेशन होती थी, इंपोर्ट होता था सामान, तो ये जो लोग, क्योंकि यहीं से गुजरना होता था, यहीं से उनको पास ऑन होना होता था और यहीं से निकल करके फिर वो लोग अपने एरियाज में जाते थे। तो इनका जो हेड होता था वो उनसे इंपोर्ट का टैक्स लेता था, इंपोर्ट टैक्स लेता था, जिससे उनका भी क्या होता था, काम चलता रहता था और लोग भी, पैसेंजर्स भी अपना ठीक से ट्रेडिंग किया करते थे। तो इनमें जो लोग थे जो सिटी में रहते थे, राइट, तो वो सिटी में रहने वाला जो जो भी हेड था वो उनसे टैक्स लिया करता था, किनसे, जो इंपोर्ट करके सामान को लेकर आते थे। फॉर एग्जाम्पल कि हमें दुबई जाना है और दुबई में गोल्ड बहुत सस्ता मिलता है, ठीक है, बहुत ही चीप रेट पर मिलता है, मतलब एज कंपेरेटिव टू इंडिया के, वहां से हम सोना लेकर आ गए, ठीक है। अब जब हम एयरपोर्ट पे उतरेंगे तो कस्टम ड्यूटीज पर जो ऑफिसर्स होंगे वो क्या करेंगे कि हम वहां से जो सोना लेकर आए, जो भी सामान लेकर आए हैं, तो उस सामान पर हमें टैक्स देना पड़ता है। तो ऐसे ही यूफ्रेट्स रिवर से जो भी ट्रेडिंग होती थी उनके हेड को, सिटी के हेड को कुछ टैक्स देना होता था। क्लियर हो गई बात? Officer of this town would go abroad, inspect of the cargo and levy the charge about the one tenth of the value of the good. अब इतना सारा सामान लेकर आए, उसका टेंथ परसेंट, टेन परसेंट उसको उसको एज अ इम्पोर्ट टैक्स देना होता था, ठीक है। जैसे लपिस लाउजली लाए या कुछ भी एक्सवाइजेड कोई भी प्रेशियस मेटल लेकर आए, कुछ भी एक्सवाइजेड लेकर आए, उसका वन टेंथ पार्ट उनको देना होता था, ठीक है। Thus although the kingdom of Mari, और इसी तरह से मारी का ये सारा सिस्टम जो है वो मारी का बता रहे हैं, ठीक है। So thus although the kingdom of Mari was not military strong but it is was exponentially the prosperous, मतलब मिलिट्री प्रोस्पेक्टिव से इतना ये स्ट्रॉन्ग नहीं था, लेकिन हाँ इसके पास पैसा बहुत ज्यादा था क्योंकि ये यूफ्रेट्स रिवर के पास बसा हुआ था और इनके पास टैक्स बहुत अच्छा आता था, क्लियर। इसीलिए यहाँ पर मिलिट्री स्ट्रॉन्ग तो नहीं था लेकिन ये प्रोस्पेरियस था, ठीक है। चलते हैं अब आगे, तो आगे की बात देखते हैं अब क्या होता है। तो ये क्या था बच्चे, ये रॉयल स्टेट था, ठीक है, ये वर्कशॉप्स एंड द किचन थी, ये रॉयल स्टेट था। अब हम क्या करेंगे, मारी का जो जो हेड होता था, मारी के जो राजा थे वो उनका पैलेस इस टाइप का बना होता था। तो पैलेस में भी देख रहे हो सिर्फ एक ही एंट्रेंस गेट है इधर, तो कहीं भी आप देख लीजिए उनका सिर्फ एक ही एंट्रेंस गेट मिलेगा। और उस उस रूलर के रॉयल पैलेस के बारे में बताया गया है कि इतना बड़ा रॉयल पैलेस होता था, ये उनकी किचन होती थी। किचन में देखो कितने सारे चूल्हे लगे हुए हैं, है ना, मिट्टी के चूल्हे होते थे, इतनों में खाना बनता था, पूरे महल का, महल में जो भी लोग होते थे उनका सबका खाना बनता था। फिर ये आपका आ गया लॉन्ड्री एंड द बाथरूम, तो ये किस तरह से लॉन्ड्री एंड द बाथरूम से ये उनकी पिक्चर दिखाई गई है, और ये उनकी सारी पेंटिंग्स ऑन द वॉल 132। तो ये पेंटिंग्स इस तरह के उनकी वॉल्स पर सजाई होती थी उनके पैलेसेस में। तो ये राजा का पूरा का पूरा पैलेस का स्ट्रक्चर बताया गया है, दिखाया गया है, ठीक है, क्लियर, ओके जी। Now city in the Mesopotamian culture, ठीक है, तो सिटीज का कल्चर कैसा था। मेसोपोटामिया वैल्यूड सिटी, हमें भी पता है कि मेसोपोटामिया की सिटी बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल थी, लोग अपने शहर से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, जहाँ पर वो रहते थे तो वो इतना ज़्यादा प्यार करते थे कि बहुत ही हमारी एक बहुत ही क्लोज चीज़ है, जैसे हम अपनी बहुत ही डियर नियर चीज़ों को बहुत पसंद करते हैं ना कि सिर्फ ये मेरी रहे बाकी किसी की ना रहे, तो वो लोग भी उनके अंदर भी ना वो पोजेसनेस थी अपने सिटीज़ को लेकर के कि मेरा शहर बहुत अच्छा है, ठीक है। कि Mesopotamia valued city life, so many communities and the culture live side by side, right. तो इनके क्या कहते हैं, बहुत सारी कम्युनिटीज यहाँ पर आकर रहती है और सभी को अपनी सिटी से बहुत ज़्यादा प्यार था। तो यहाँ पर after the cities were destroy in the war, तो सिटीज जब डिस्ट्रॉय हो जाती थी, वॉर में डिस्ट्रॉय होगी या फ्लड में डिस्ट्रॉय होगी, तो उसको रीलोकेट किया जाता था, राइट।
तो they recall the in the poetry. अब इन इन शहरों के बारे में वो कितना, मतलब शहरों के बारे में बताया गया कि लोग अपने शहरों को कितना प्यार करते थे, अपने जहाँ पर उनका सेटलमेंट था वो उनको कितना। अब जैसे हम लोग इंडिया में रहते हैं तो हमें अपने इंडिया से प्यार है, हम लोग जिस लोकेलिटी में रहते हैं हमें उससे प्यार है, हमें अपने घर से प्यार है, हमें अपनी फैमिली से प्यार है, ऐसे ही वहाँ के लोगों को अपने शहर से बहुत प्यार था, ठीक है। तो उसी शहर के प्यार में ही एक बहुत मतलब हमारे हिस्टोरियंस को एक पोएम मिली है जो कि गिलमिश एपिक से मिली है। तो ये क्या था, the epic of the Gilgamesh remained as the pride of the Mesopotamian who took in their cities. तो ऐसी हमें एक पोएट्री मिली है, एक पोम मिली है, और वो उस पो, वो पोम कहाँ से मिली है हमें, एपिक ऑफ गिलमिश। तो गिलमिश कौन थे बच्चे, ये एक राजा थे, राइट, एक ये राजा थे, और राजा को भी जैसे प्रजा को अपने शहरों से बहुत प्यार होता है, ऐसे ही राजा को भी अपने शहरों से बहुत प्यार होता है। तो जिस राज्य पर वो राज करते हैं तो उनको भी वो बहुत ही लवेलेबल होता है, प्यारा होता है, और उसी प्यार की वजह से उन्होंने क्या लिखा, एक कविता लिखी जो हमारे हिस्टोरियन को मिली। उसमें क्या लिखा हुआ था कि the Gilgamesh was the ruler of the Uruk. अब ये गिलमिश कौन था बच्चे, ये उरुक, उरुक भी एक सिटी थी, उनका रूलर था Gilgamesh. And the great hero who who subdued the people far and wide, और जो कि लोगों का बहुत प्यारा था क्योंकि ये ये जो राजा था गिलमिश बहुत ही काइंड हार्टेड था, ठीक है, अपनी प्रजा के बारे में बहुत सोचता था। He got a shock man, तो ये बहुत ज़्यादा एक शॉक हो जाता है, इसको बहुत ज़्यादा एक हर्ट होता है, दुखी होता है जब इसके जो फास्ट फ्रेंड थे उनकी डेथ हो जाती है, उनका मतलब वो मर जाता है। तो उसका इनको इतना ज़्यादा दुख हुआ कि वो वो ये कहता है, उस पोएम में लिखा हुआ है उसने कि वो ये कहता है कि दुनिया में जो लोग आए हैं वो जाते क्यों हैं, तो उनको अमर हो जाना चाहिए ताकि मेरे जैसा दुख किसी और को ना हो। तो फिर वो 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 इसी बात को सोचता रहता है, सोचता रहता है। फिर उसको भगवान ने बोला, जहाँ पर वो पूजा पाठ किया करते थे, तो ऐसा बोला जाता है, फिर भगवान ने उनको आ, सपने में दर्शन दिए, ड्रीम्स में आए और उनको बोला कि बच्चे तुम्हें ना आ, किसी ने उनको बताया कि सात समुद्र पार जाओ, वहां पर तुम्हें अमृत मिलेगा और उस अमृत को पीकर तुम अमर हो जाओगे। तो ये आने जाने का चक्कर, तुम ना तो मरोगे, ना बूढ़े होगे, ना तुम आ, जवान होगे, ना तुम बच्चे होगे, मतलब जैसे हो वैसे अमर रहोगे, तुम कभी मरोगे नहीं। तो ये कहता है ठीक है। तो देखो यहाँ पर दिखाया गया ना कि गिलमिश का जो फास्ट फ्रेंड था वो मर जाता है और इससे इसको इतना दुख हुआ कि ये एक तरह से आप ये लगा लीजिए कि किसी शरीर में से उसकी आत्मा निकाल दी, वो इतना ज़्यादा ये इससे प्यार करते थे और ये मर जाता है तो बहुत दुखी होते हैं। और उस दुख की तलाश में कि मुझे मुझे मरना ना पड़े या किसी को भी मरना ना पड़े, तो मैं उस अमृत की तलाश को पाकर रहूंगा। तो उस अमृत को मतलब मोर्टेलिटी को लेकर के, मोर्टेलिटी होते हैं ना अमृत जिसको बोलते हैं, तो उसको पाने के लिए वो सात समुद्र पार, पार चले जाते हैं। तो किसी ने बताया कि सात समुद्र पार आपको वो अमृत मिलेगा, मोर्टेलिटी मिलेगी। तो इसी मोर्टेलिटी के कंसेप्ट को लेकर वो घर से निकल देते हैं और सात समुद्रों को क्रॉस कर देते हैं। जब वो वहां पर पहुंचे उनको कहीं नहीं मिला।
उनको वो अमृत कहीं नहीं मिला। तो वापस आते हैं, नहीं मिला तो वापस अपने अपने वापस शहर में आते हैं। लेकिन शहर में आने के बाद वो पहले वाले जो गिलमिश राजा थे वो वैसे नहीं रहे, उनकी एक्टिविटीज़, उनका बिहेवियर बिल्कुल चेंज हो चुका था और वो इसी उसमें लगे रहे कि ये दुनिया ऐसी क्यों है। तो इसी का पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन इसमें गिलमिश में बताया गया है, एपिक ऑफ द गिलमिश में, right. So he got shocked when his heroic friend died when they set out find the secret of the mortality. और ये इस mortality को यानी कि अमर होने का सीक्रेट जानना चाहते हैं कि कहाँ से अमर होता है, किस चीज़ से अमर हुआ जाता है, तो वो मैंने आपको बताया है। So after the heroic attempt the Gilgamesh failed and returned the Uruk. तो मैंने अभी बताया कि वापस अपने उरुक आ जाता है। There the consoled himself walking along with the city wall back and the forth. वापस आ तो जाता है लेकिन वो वो गिलमिश नहीं रहा जो पहले था, ठीक है। लेकिन फिर भी इसको आना पड़ा क्योंकि इसको अपनी सिटी से बहुत प्यार था। अब आते हैं the legacy of the writing. तो यहीं से क्या होता है बच्चे, यहाँ पर ही कैलेंडर का भी कंसेप्ट आता है। तो लेगेसी writing के पर्सपेक्टिव से, writing के अगर हम नज़रिए से सोचें तो writing हर हर चीज़ में अब रिकॉर्ड बनने लगा था, तो इसमें कैलेंडर का भी कंसेप्ट आता है। तो इसमें बताया the greatest legacy of the Mesopotamia is calendar, ठीक है, was calendar. So the division of the year into twelve month. अब ये जो हम बारह महीनों का जो डिवीजन देख रहे हैं ना कि वन ईयर में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, यहीं से ये कंसेप्ट निकला था, right. So the division of the month into the four weeks, right. तो मंथ में कितने डिवाइड कर दिए, इसको फोर वीक्स में डिवाइड कर दिया। The division of the day इसको ट्वेंटी फोर में डिवाइड कर दिया, और the division of the hour sixty minutes. तो इस तरह से ये जितना भी हम कैलेंडर uh, का ये जो सिस्टम देख रहे हैं, स्ट्रक्चर देख रहे हैं, तो ये यहीं से मेसोपोटामिया से ही इमर्ज हुआ है। क्लियर। अब चलते हैं इसके बाद आगे। तो आगे की कहानी क्या कहती है, आगे की कहानी कहती है the legacy of the writing का ही नेक्स्ट पार्ट हमारा है कि ये लोग मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा तेज थे। आज आप ये देख रहे हो ना, plus minus divide multiply cube roots, compound interest. Compound interest के नाम से तो मेरी तो सिटी पिटी गुम हो जाती थी। कंपाउंड इंटरेस्ट मेरे को ना जब मैं नाइन टेंथ में थी तब मुझे बहुत ज़्यादा मतलब कभी समझ ही नहीं आया मुझे। और जब भी ये चैप्टर आता था ना, मेरा मतलब ऐसा दुखता था, मन ऐसा दुखता था कि चैप्टर क्यों आया, क्योंकि मुझे समझ नहीं आता था। लेकिन फिर भी चलो लटक पटक के जैसे करके हो गए। तो कंपाउंड इंटरेस्ट उस टाइम में भी बहुत था, मतलब लोग लोगों का जो कंपाउंड इंटरेस्ट का जो मेथड था निकालने का, वो मेसोपोटामिया के लोगों ने ही मेथड बनाया था, रूल बनाया था, फॉर्मूलाज बनाए थे, राइट। तो द ग्रेटेस्ट, आप में से बहुत सारे बच्चे ना अब कोस रहे होंगे कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट का मेथड इन्होंने बनाया क्यों, क्यों इनके दिमाग में आया, काश ना बना होता तो आज हमें कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चंस नहीं करने पड़ते, है ना। आपको भी लगती है खराब? लिख कर बताना उसमें कमेंट सेक्शन में कि कंपाउंड इंटरेस्ट में आपको मेथड्स को फॉलो करने में इंटरेस्ट आता है, मतलब जो क्वेश्चंस होते हैं सॉल्व करने में मज़ा आता है या ख़राब लगता है, ठीक है। Okay, the greatest legacy of the Mesopotamia mathematical contribution, the tablets with the multiplication and division tablet, square root and the table, compound interest, solar and lunar eclipse. Solar and lunar eclipse पता होता है ना कि चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण जो होता है, तो इनको इन ग्रहणों के बारे में भी पता होता था। तो ये जो ग्रहण होते थे, ये जो हमारे ग्रह होते हैं, जो जो भी हमारे एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं, तो उन वो एस्ट्रोनॉमर्स भी थे, बहुत अच्छी इनकी नॉलेज थी, उन पर उन पर भी इनकी पकड़ थी, ठीक है। तो solar and the lunar eclipse were the observe and the recorded. तो there were schools, there were schools where the student read and copied the earlier written tablets. तो ये लोग जो स्कूल में बच्चे जो पढ़ते थे ना, आज में हम पेपर पे यूज करते हैं, वो लोग टैबलेट्स भी यूज करते थे। वो वाला टैब नहीं लेकर जाते थे जो आज हम गैजेट, इलेक्ट्रिक गैजेट जो लेकर जाते हैं। तो उस टाइम में गीली मिट्टी होती थी, तो उसी से ही वो लोग पढ़ना लिखना सीखते थे। अब आज का काम उन्होंने कर दिया, स्टूडेंट ने आज का काम कर दिया, फिर उसी को ही दोबारा से मैश करके उसको गीला करके फिर दोबारा से उसको वो कर, जैसे आपने वो देखा होगा ना, तख्ती सुना होगा, राइट। तो हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स होते थे वो तख्ती लिखा करते थे। तो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स बताते हैं कि हम तख्ती वो लकड़ी की बनी होती थी, तो उसको एक बार लिख देते थे कि आज का आज का जो राइटिंग पार्ट है वो हो गया, फिर उसके बाद उसको फिर उसको वॉश करते थे और उसको फिर से पो, पोता जाता था, फिर दोबारा से उसको लिखते थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये मैथमेटिकल कंसेप्ट भी वहीं पर वही लोग लेकर आए थे, ठीक है। ओके जी, नाउ इट्स फाइनल. तो ये था हमारा आज का चैप्टर। उम्मीद करती हूँ कि सारी चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। और हाँ, चैप्टर के बीच में जो ब्लू कलर के बॉक्सेस बने होंगे एक बार उसको जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो ये था, उम्मीद करती हूँ सारे सारे चीज़ें आपको कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। तो देखो बच्चों, यहाँ पर इलेवेंथ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ सभी के लिए यहाँ पर बैचेस स्टार्ट हो गए हैं, पेड कोर्सेज स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर तो आप आ, अपने फाइनल एग्जाम में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, टॉप करना चाहते हैं अपनी क्लास में, ठीक है, तो आपको इस बैच बैच में एनरोल होना पड़ेगा। बैच ये है कि चाहे आप किसी भी स्ट्रीम के हैं, चाहे आप साइंस के हैं, कॉमर्स के हैं, आर्ट्स के हैं, किसी भी स्ट्रीम के हैं, एक्स वाई जेड, तो आप कोर्स को परचेज कर सकते हो। इसमें सभी आपकी मतलब बेस्ट फैकल्टीज जो हैं वो उनसे पढ़ने का आपको मौका मिलेगा। इस कोर्स को परचेज करने का फायदा बेसिकली क्या है कि आपको 200 प्लस लाइव क्लासेस मिलेंगी, ठीक है, कंप्लीट करवाया जाएगा। और जब तक आपका एग्जाम मार्च में है, अप्रैल में कभी भी है, तब तक हम आपके साथ बने रहेंगे और कोर्स के साथ साथ में आपको रिवीजन वगैरह भी करवाते रहेंगे। तो course will help you to cover the ensure the syllabus, right. तो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी जो भी है चैप्टर वाइज आपको ई बुक मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे और साथ में क्विक रिवीजन मिलेगी, ई बुक्स मिलेगी, प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे। तो इस, इन सभी चीज़ों से आपका स्कोर अच्छा हो सकता है आपके फाइनल एग्जाम में, ठीक है। लेकिन बच्चे इसको खरीदने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसको खरीदोगे, खरीदना चाह रहे हो, ठीक है, और खरीदोगे क्योंकि आपको सबको पता है कि परसेंटेज अच्छी लेकर आनी है, तो आप इस कोड को अप्लाई करना मत भूलना। कोड का नाम है वाई फोर एट नाइन, ठीक है। तो वाई फोर एट नाइन जैसे आप इस कोड को लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, जितने का है उससे बहुत कम आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। और होमवर्क क्या होगा हमारा? होमवर्क होगा आज का, जो आज सेशन आपने देखा, समझा, पढ़ा, जो भी है, तो होमवर्क क्या होगा आपका? होमवर्क होगा कि आ, वो लोग सिटीज, सिटी लाइफ के बारे में बताना है, ठीक है। Describe the city life, city life of Mesopotamia, ठीक है, सिटी लाइफ ऑफ मेसोपोटामिया। तो आपको बताना है, ये क्वेश्चन है कि सिटी लाइफ लोगों की कैसी थी, ठीक है। क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है आपका, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ना है, रिसर्च करना है, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा अगर सारी चीज़ें क्लियर हो गई हों, ठीक है, कि सेशन आपको कैसा लगा, समझ में आ गया। बस इसी तरह की वीडियोस हम वन शॉट में ही लेकर आते रहेंगे ताकि आपको जगह जगह पर वीडियो के पार्ट ना देखने पड़े। पार्ट्स को देखोगे तो वो थोड़ी जो पहला पार्ट पढ़ा है, जब तक आप दूसरे पर आओगे तो पहला भूल चुके होगे, इसलिए इसको वन शॉट में रिकॉर्ड कर दिया गया है। और अब से सारी वन शॉट रिकॉर्डेड वीडियोस हमारे इसी ह्यूमैनिटीज चैनल पर मिलेगी, लेकिन ये तब आपको मिलेगी जब आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और सब्सक्राइब करोगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तभी मिलेगी जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे और बेल आइकन प्रेस करोगे। तो जब जब मैं ऑनलाइन आऊँगी आपकी क्लास में, तब तक आपको प्रायर नोटिफिकेशन मिलती जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा आज की तरफ से। Thank you so much and have a nice day. Bye bye.